हेलो गाइस, आप सभी को RAMO का नमस्कार। Target SSC CGL Tier-1 Maths crash course में आपका स्वागत है। इस crash course में अभी तक हम लोग percentages, प्रॉफिट एंड लॉस और रेशियो एंड प्रोपोर्शन कवर कर चुके हैं। आज हम एक नए टॉपिक की शुरुआत कर रहे हैं, सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट। ये टॉपिक काफ़ी ड्रेडेड माना जाता है एस्पिरेंट्स के बीच में और इसका कारण है तरह-तरह के इनोवेटिव फॉर्मूले, भयानक दिखने वाले फॉर्मूले। उन फॉर्मूलों को पढ़ते ही दिल दहल जाता है, तो इसलिए ये टॉपिक खतरनाक लगता है। पर अगर इस टॉपिक को हम उस डर के भाव से ना देखें, पर इसका मूल देखने की कोशिश करें कि आखिर इस टॉपिक में क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, कौन से नए बेसिक टर्म्स हैं जिनको हमें समझना है, क्या बेसिक स्ट्रक्चर है, तो ये टॉपिक बहुत ही आसान और स्कोरिंग टॉपिक है। तो आज, आज के इस lesson में आगे बढ़ने से पहले मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहता हूँ कि सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट का टॉपिक क्यों महत्वपूर्ण है। एग्जाम में देखिए क्या होता है कि जब भी एग्जामिनर percentage के स्ट्रक्चर को टेस्ट करना चाहता है तो उसके बाद बहुत सारे तरीके हैं। पहला, वो आपको प्रॉफिट एंड लॉस के थ्रू टेस्ट कर सकता है, डायरेक्टली percentage के सवाल आ सकते हैं बिना किसी और टॉपिक से रिलेट किए हुए। SI CI एक ऐसा एरिया है जहां पर वो आपसे सब कुछ टेस्ट कर सकता है, बेस चेंज टेस्ट कर सकता है, सक्सेसिव percentage चेंज टेस्ट कर सकता है, आपकी percentage की थोड़ी बहुत कैलकुलेशन भी टेस्ट कर सकता है। तो इसलिए SI CI टॉपिक एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हर एक एग्जाम में जहां भी एप्टीट्यूड टेस्ट होता है वहां पर ये एक इंपॉर्टेंट एरिया होता है जिसमें percentage के बेसिक स्ट्रक्चर टेस्ट किए जाते हैं। इससे पहले मैं आगे बढ़ूं, आपको बता दूं कि थोड़ा बेसिक जानकारी आप मेरे बारे में यहाँ लिख सकते हैं। Apttrix का टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करें, इस कोर्स के बारे में आप अपने फेलो एस्पिरेंट्स के साथ डिस्कस कर सकते हैं। T dot me slash Aptrix e classes, Telegram group का नाम है Apttrix ई क्लासेस। डिस्क्रिप्शन में देखिए सारी यूजफुल लिंक दी हुई है। ये जी एल 17 मेंस में कुछ क्वेश्चंस आए हैं, उनके थ्रू हम शुरुआत करेंगे। पर उसके पहले मैं आपको बस थोड़ा सा बेसिक बताऊंगा कि SI CI में सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट होता क्या है। पहले इसको अंडरस्टैंड करेंगे, फिर कुछ इस साल के आए हुए क्वेश्चंस करेंगे, फिर मैं आपको कुछ बातें बताऊंगा, फिर हम और क्वेश्चंस करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। चलिए समझते हैं सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट को बहुत ही आसान तरीके से। देखिए इसमें बेसिक डिफरेंस जो आपका सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट में है वो ये है, जैसे नाम ही बता रहा है, सिंपल इंटरेस्ट कह रहा है I am simple. Compound interest में देखते हैं कि देखिए कंपैरिजन के थ्रू लर्न करेंगे कि इन दोनों में फ़र्क क्या है, है ना। तो देखिए इसमें अगर हम बेसिक फंडामेंटल फ़र्क निकालना चाहते हैं तो बस सिर्फ इतना है कि सिंपल इंटरेस्ट में क्या होता है कि हर साइकिल में इंटरेस्ट बराबर होता है। मैं साइकिल वर्ड इसलिए यूज़ कर रहा हूँ कि ईयर जो वर्ड होता है, ईयर है ना, ये सही रिप्रेजेंटेशन नहीं है सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट का। सही वर्ड है साइकिल। अब वो एक साइकिल आपका एक साल का भी हो सकता है, एक महीने का भी हो सकता है और तीन महीने का भी हो सकता है। तो मैं ज़रा बात करता हूँ दोनों का, सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट का, उसी के फॉर्म में, ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग भी थोड़ा सा बेहतर बने। अब देखिए यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ एस आई का रिप्रेजेंटेशन कर रहा हूँ, यहाँ मैं सी आई का रिप्रेजेंटेशन कर रहा हूँ और मैं कह रहा हूँ कि एक साइकिल की बात हो रही है और हर एक साइकिल का जो इंटरेस्ट रेट है आपको दिया हुआ है वो टेन परसेंट दिया हुआ है। साइकिल कितने की भी हो सकती है सर, एक साल की हो सकती है, छः महीने की हो सकती है, उसमें मैं अभी नहीं जा रहा हूँ। यहाँ भी मैंने बोला कि आपका टेन परसेंट ही इंटरेस्ट है और जो इनिशियल आपका प्रिंसिपल है वो हमने दे दिया आपको हंड्रेड और हंड्रेड। ठीक है, क्विकली बहुत जल्दी जल्दी करेंगे इसको ताकि आपको आसानी से समझ में आए, बहुत ज़्यादा समय भी इसमें ना जाए। अब देखिए अगर मैं कहूँगा कि साइकिल वन जब कंप्लीट हो जाएगा तो साइकिल वन की कंप्लीट होने के बाद मैं ज़रा अमाउंट लिखना चाहता हूँ। यहाँ पर मैं यहाँ पर ए मतलब अमाउंट लिख रहा हूँ। तो देखिए साइकिल वन कंप्लीट होने के बाद क्या होगा कि सिंपल इंटरेस्ट में भी टेन जुड़ेगा, ये वैल्यू हंड्रेड एंड टेन हो जाएगी क्योंकि साइकिल वन बात कर रहा है और एक साइकिल का वन साइकिल का जो इंटरेस्ट है वो आपको दिया हुआ है कितना, टेन परसेंट का दिया हुआ है। यहाँ भी ये वैल्यू हंड्रेड एंड टेन हो जाएगी क्योंकि ten percent of hundred hundred ten देगा। यहाँ से देखिए पहली चीज़ जो आपको निकल के आई कि फर्स्ट साइकिल में सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट में कोई डिफरेंस नहीं होता है। I am talking about first cycle. पहले साइकिल में आपका सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट बिल्कुल एक समान व्यवहार करते हैं क्योंकि जो प्रिंसिपल होता है जिस पे आप इंटरेस्ट कैलकुलेट कर रहे हो दोनों के लिए वो सेम होता है। लेकिन ये अंतर दिखना शुरू हो जाएगा जब हम बात करेंगे साइकिल टू की। साइकिल टू में देखिए जब हम अमाउंट कैलकुलेट करेंगे तो फर्क कहाँ आएगा, यही देखना है। सिंपल इंटरेस्ट की एक बहुत ही आसान कहानी है जो कि कहता है कि I am very simple. इसमें हमेशा जो भी आप इंटरेस्ट कैलकुलेट करते हो वो प्रिंसिपल पे करते हो। तो पहले साल का अगर इंटरेस्ट आपको दिख रहा है कि यहाँ पर टेन रुपीज़ आया तो अगले साल का भी इंटरेस्ट टेन रुपीज़ ही होगा। वो कैलकुलेट किस पे होगा, ओरिजिनल प्रिंसिपल पे, टेन हंड्रेड रुपीज़ पे, तो टेन ही ऐड होगा इसमें, तो ये वैल्यू आपकी हो जाएगी हंड्रेड ट्वेंटी। लेकिन कंपाउंड इंटरेस्ट में केस में क्या होता है ये आपको ध्यान से देखना है कि ये जो साइकिल वन जब कंप्लीट हुई तो साइकिल वन कंप्लीट होने के बाद जो ये हंड्रेड एंड टेन रुपीज़ निकल के आया, अब इस नए प्रिंसिपल पे आपकी कैलकुलेशन होने वाली है अगले इंटरेस्ट की। तो यहाँ पर देखोगे आप टेन परसेंट ऑफ हंड्रेड टेन आपका कितना होगा, इलेवन होगा। ये वैल्यू आपकी जुड़ के कितनी हो जाएगी, एक सौ इक्कीस। तो आप ध्यान से देखो कि सेकेंड साइकिल में फर्क आया सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट की कैलकुलेशन में। पहले साइकिल तक तो दोनों बराबर थे, लेकिन फर्क कहाँ आया, जब इसमें इंटरेस्ट जोड़ दिया गया और उस पर हमने नया इंटरेस्ट कैलकुलेट किया तो वहां से डिफरेंस आना शुरू हो गया। तो आप जरा इसको जरा ध्यान से समझते हैं इस फंडा को, और आगे आप बढ़ोगे आपको पता है अब अगला इंटरेस्ट आपका इस पे कैलकुलेट होगा 121 पे। तो मैं जानता हूं कि मुझे साफ साफ दिख रहा है कि 100 110 हुआ, हंड्रेड टेन आपका वन ट्वेंटी वन हुआ। आप देखो यहाँ भी वन पॉइंट वन टाइम्स, यहाँ भी one point one times. Multiplying factor one point one क्यों है? क्योंकि percentage टेन परसेंट है, यहाँ इंक्रीज हो रहा है। इंक्रीज की बात करें, इंटरेस्ट हमेशा इंक्रीज होता है। तो एक चीज़ समझ में आई कि भाई सीआई का जो पूरा का पूरा स्ट्रक्चर है वो सक्सेसिव percentage चेंज का स्ट्रक्चर है। इसमें होता क्या है कि जो भी इंक्रीज होता है वो जुड़ जाता है और वो जुड़ने के बाद फिर क्या करते हैं, उस पर नया इंक्रीज काउंट करते हैं, सक्सेसिव percentage चेंज होता है आपका सीआई। आपको यही अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि सीआई आपका सक्सेसिव percentage चेंज है। फिर मैं आपको कुछ और चीज़ें दिखाता हूँ कि उससे थोड़ा सा और बेहतर अंडरस्टैंडिंग होगी आपकी सीआई की। एक मैंने आपको एक चीज़ बताई यहाँ पर कि पहली साइकिल में सीआई और एसआई में कोई डिफरेंस नहीं होता है और दूसरी साइकिल से डिफरेंस आना शुरू हो जाता है। तो देखिए पहली चीज़ तो मैं आपको यहाँ पर ये बताना चाहता हूँ कि जो यहाँ पर फंडा हम लर्न कर रहे हैं साइकिल के फॉर्म में, देखिए इसको यूजुअली आप अंडरस्टैंड करिए, एक टर्म यूज़ किया जाता है कंपाउंडिंग। अब जरा ध्यान से मैं आपको कंपाउंडिंग को भी ब्रीफ कर देता हूँ, क्योंकि अगर आप कंपाउंडिंग का जो ब्रीफ मैं देने जा रहा हूँ वो समझ गए तो आपको किसी भी फॉर्मूले की ज़रूरत होगी नहीं। जो आप फॉर्मूला पढ़ते हो ना कुछ कि one plus R by hundred to the power I don't know क्या करते हो आप ऊपर जाके, वो सब करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ कुछ आता है ना शायद R by two to the power two N, मुझे भी नहीं याद है, आप भी भूल जाइए, उसकी ज़रूरत नहीं है। देखिए साइकिल का मतलब क्या हो रहा है कि मैं अब ज़रा इस सी आई को अपने सक्सेसिव percentage चेंज से कहीं ना कहीं रिलेट करने की कोशिश करता हूँ। देखिए कंपाउंड इंटरेस्ट में डिपेंडिंग ऑन द मैकेनिज्म, जैसे मैं बात करूँ कि भाई मेरे को हाफ ईयरली कंपाउंडिंग चाहिए। हाफ ईयरली कंपाउंडिंग का सिंपल सा मतलब ये होता है सर, हिंदी में कंपाउंड इंटरेस्ट को बोलते हैं चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक है। तो वो चक्र होता है कि कितने टाइम के बाद आपका इंटरेस्ट प्रिंसिपल में ऐड होके एक नया अमाउंट देगा जिस पे अब अगला इंटरेस्ट कैलकुलेट करना है। सिंपल इंटरेस्ट में ऐसी समस्या ही नहीं है, उसमें तो जो भी इनिशियल प्रिंसिपल है उसी पे बार बार कैलकुलेशन होती रहेगी। तो देखिए हाफ ईयरली कंपाउंडिंग की जब भी हम बात करेंगे तो इसमें मतलब क्या होता है कि भाई एक साल का जो पीरियड होता है, अगर हमने यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़ लिया और हंड्रेड रुपीज़ पे टेन परसेंट के हिसाब से मुझे टेन रुपीज़ का इंटरेस्ट मिला तो ये वैल्यू हो गई हंड्रेड टेन। अब ये जो हंड्रेड टेन वैल्यू हो गई यहाँ पर, अब अगर ये कंपाउंडिंग ईयरली होती, मैं ये जो स्ट्रक्चर आपको दिखा रहा हूँ वो ईयरली कंपाउंडिंग का दिखा रहा हूँ, अगर ये कंपाउंडिंग ईयरली होगी तो टेन परसेंट पर एनम का अगर आपको इंटरेस्ट मिला तो आप क्या करोगे कि ये टेन रुपीज़ जो है ना एक साल का इंटरेस्ट निकाल के इसमें ऐड करोगे एक साल के बाद, क्योंकि कंपाउंडिंग एनुअली हो रही है तो एक साल के बाद आपका प्रिंसिपल चेंज हो जाएगा और उस पर नया इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा। लेकिन अगर मैं बात करूं इसी कंपाउंडिंग की, भाई ये कंपाउंडिंग हाफ ईयरली हो रही है, हाफ ईयरली कंपाउंडिंग में आप क्या करोगे, पहले कहोगे कि भाई एक साल का पीरियड मेरा दो साइकिल्स में ब्रेक हो गया, वन और टू, क्योंकि कंपाउंडिंग तो अब हाफ ईयरली हो रही है, तो पूरे एक साल का पीरियड मेरा दो साइकिल्स में ब्रेक हो गया। अब मैं पहले देखूंगा कि भाई यहाँ का इंटरेस्ट क्या है, हाफ ईयरली कंपाउंडिंग का इंटरेस्ट यहाँ पर क्या है। तो जो भी एनुअल इंटरेस्ट आपको दिया होगा वो एक साल का दिया होगा। अगर क्वेश्चन में बात कर रहा है कि लेट से कि एनुअल इंटरेस्ट दिया हुआ है आपको कि एनुअल इंटरेस्ट आपका टेन परसेंट पर एनम है, तो अगर annual interest ten percent per annum होगा तो इस छः महीने का, छः महीने के पीरियड का इंटरेस्ट कितना हो जाएगा, फाइव परसेंट। तो आपको क्या करना है, five percent five percent successively रखना है, यानी यहीं पर आपका अमाउंट चेंज करना है आपको छः महीने के बाद। तो जब भी हाफ ईयरली कंपाउंडिंग होगी तो हर छः महीने के बाद वो अमाउंट ऐड हो जाएगा इंटरेस्ट वाला और प्रिंसिपल की नई वैल्यू आएगी जिसको आप अमाउंट ही बोलते हो, और वहाँ से आगे बढ़ के आप अगला इंटरेस्ट कैलकुलेट करोगे। तो ये हाफ ईयरली कंपाउंडिंग होगी। अब देखिए अगर आपसे मैं बोलता भाई क्वार्टरली कंपाउंडिंग क्या होगी, डरना नहीं है। क्वार्टर का मतलब क्या होता है सर, एक साल का एक क्वार्टर मतलब वन, एक चौथाई है ना। आप सब लोग क्वार्टर जरूर जानते होंगे, मुझे पता है, खंबा क्वार्टर। एनीवेज जैसे भी समझना है समझ लो, क्वार्टर की बात कर रहा हूँ, वन फोर्थ। तो जब क्वार्टरली कंपाउंडिंग होगी, एक क्वार्टर थ्री मंथ्स का होता है, तो एक साल के पीरियड को आप कितने पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हो sir, one two three four, one two three four. तो जब फोर पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हो तो आपको पहले तो ये समझना है कि पहले तो आप यहाँ इस पीरियड का इंटरेस्ट निकालो। इस पीरियड का इंटरेस्ट क्या होगा, अगर एनुअल इंटरेस्ट टेन परसेंट है तो ये इंटरेस्ट हो गया टू पॉइंट फाइव परसेंट। अब टू पॉइंट फाइव परसेंट सक्सेसिवली कितनी बार, चार बार हो गया। तो ये एग्जैक्टली कन्वर्ट हो गया percentage के स्ट्रक्चर में, सॉल्व कर लो। तो देखिए जो भी थोड़ा सा चेंज है वो यही है कि इसमें स्ट्रक्चर्स आपको बनाने पड़ते हैं कि जैसे एनुअल कंपाउंडिंग का स्ट्रक्चर क्या होगा कि मुझे एनुअल इंटरेस्ट जोड़ के सक्सेसिव percentage चेंज बनाना है। हाफ ईयरली कंपाउंडिंग में छः महीने में जोड़ना है तो मुझे सिक्स मंथ्स वाला इंटरेस्ट चाहिए, फिर सक्सेसिव हो गया। क्वार्टरली कंपाउंडिंग की बात करेगा तो भैया क्या हुआ कि आपको थ्री मंथ्स का वो इंटरेस्ट निकाल लो फोर से डिवाइड करके और फिर आप आगे बढ़ जाओ। अब अगर मंथली कंपाउंडिंग हो गई तो क्या ही दिक्कत है भाई, बारह पीरियड बन जाएंगे, इंटरेस्ट को डिवाइड करके मैं हर साल सक्सेसिव percentage चेंज लगा दूंगा। तो जब आपकी ये अंडरस्टैंडिंग हो गई ना तो वो जो फार्मूला नहीं होता है वो कुछ आर बाई टू और टू एन होता है, R by four is equal to four N होता है, वो सब भूल जाइए, उसकी ज़रूरत ही नहीं है आपको। सिंपल सा सक्सेसिव percentage चेंज होगा, ठीक है, जो कि आपको ध्यान रखना है। अब देखिए कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी मुझे आपको यहाँ पर देने की ज़रूरत है, वो मैं आपको समझाता हूँ कि पहली बात तो कई बार सी आई और एस आई के डिफरेंस के क्वेश्चंस बहुत आते हैं। तो सी आई और एस I difference के जो क्वेश्चंस हैं वो बिल्कुल पैनिक नहीं होना है आपको। मैं आपको भी कई सारे क्वेश्चन आगे SSC में एग्जाम में जो इस साल आए हैं वो भी मैं आपको करवा के दिखाऊंगा, ठीक है। तो सी I S I difference को ज़रा समझते हैं। देखिए पहले साल में कोई डिफरेंस नहीं आया, दूसरे साल में ही डिफरेंस आया, फिर दूसरे साल के बाद आगे भी डिफरेंस आता रहेगा। तो फर्स्ट साइकिल में सी I S I में कोई डिफरेंस नहीं होता है। अगर एनुअल कंपाउंडिंग है तो आप कह सकते हो कि फर्स्ट ईयर में कोई डिफरेंस नहीं होगा, सेकेंड ईयर से डिफरेंस आना शुरू होगा। अगर ये कंपाउंडिंग हाफ एनुअली है तो आप कहोगे पहले छः महीने में कोई डिफरेंस नहीं होगा, next six month second cycle में डिफरेंस आएगा। इसलिए मैं साइकिल का वर्ड यूज करके बात कर रहा हूँ आपसे।
अब जरा ये टेन परसेंट वाला जो गेम है इसको समझते हैं कि सी I S I का डिफरेंस कैसे लिखेंगे। देखो अगर मैं आपसे बोलूं कि भाई एस आई की बात कर रहे हैं, एस आई की बात कर रहे हैं, और मैं यहाँ पर कंपाउंडिंग का जो केस है थोड़ा एनुअल लेके चलता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। तो एनुअल कंपाउंडिंग हो रही है भाई, टेन परसेंट का इंटरेस्ट है, तो आपको ज़रा मैं बताता हूँ कि देखिए इंटरेस्ट कैसे कैसे होंगे। आपका एस I simple interest एक साल का कितना होगा, दस परसेंट, और आपका सी आई भी कितना होगा, दस परसेंट ही होगा। लेकिन अगर मैं दो साल की बात करूँ, यहाँ मैं सेकेंड ईयर मेंशन कर रहा हूँ, तो देखिए सिंपल इंटरेस्ट अगर दस टेन परसेंट ऑफ प्रिंसिपल पहले साल था तो टेन परसेंट ऑफ प्रिंसिपल दूसरे साल भी रहेगा। जब बेसिस सेम होते हैं percentage के तो उनको नंबर्स की तरह ऐड कर सकते हो आप। तो ये वैल्यू कितनी हो गई, ट्वेंटी परसेंट दो साल का। यहाँ देखना टेन परसेंट और टेन परसेंट को सक्सेसिवली रखा जाएगा। percentage का वीडियो लेक्चर जिन्होंने नहीं देखा नीचे देखो जाके, डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है लिंक। तो टेन परसेंट टेन परसेंट को सक्सेसिवली दो बार अगर आप लिखते हो तो वो ट्वेंटी वन परसेंट होता है। तीन बार लिखोगे ये वैल्यू हो जाएगी थर्टी परसेंट, सिंपल इंटरेस्ट सीधा तीन गुना हो जाएगा, और ये वैल्यू आपकी थर्टी थ्री पॉइंट वन परसेंट होती है सक्सेसिव percentage चेंज को यूज़ करके। फोर टाइम्स लिखोगे ये फोर्टी परसेंट हो जाएगा, और इसको फोर टाइम्स करोगे तो ये forty six point four one percent हो जाएगा। पहली बात तो मैं आपको ये बताता हूँ कि SSC को अगाध प्रेम है इस percentage से, ठीक है। सीआई के केसेस में इसको वो इतना इस्तेमाल करते हैं, अगाध प्रेम है, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये जो नंबर मैंने चार यहाँ पर लिखे हैं ना, ये दिमाग में फीड कर लो कि अगर मैं बात कर रहा हूँ सीआई की, पहले साल दस परसेंट, दूसरे साल इक्कीस परसेंट, तीसरे साल thirty three point one percent, चौथे साल forty six point four one percent. ये ऐसे भी आप सोच सकते थे कि सौ से स्टार्ट किया, दस परसेंट बढ़ाया तो आपको एक सौ दस मिला, फिर आपने दस परसेंट बढ़ाया तो आपको एक सौ इक्कीस मिला, फिर आपने दस परसेंट बढ़ाया तो आपको one thirty three point one मिला, फिर आप टेन परसेंट बढ़ा दो थर्टीन पॉइंट थ्री वन ऐड हो जाएगा तो one forty six point four one आ जाएगा, ठीक है। तो ये तो मैंने आपको एक स्ट्रक्चर बताया है टेन परसेंट का, ठीक है। तो यहाँ से मैं आपको जरा दिखाता हूँ कि इस टेन परसेंट के स्ट्रक्चर से आपको क्या-क्या मालूम चल चुका है। देखिए इसी को आपको समझना है अच्छे से ताकि आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग अच्छी हो। पहले साल कितना डिफरेंस, ज़ीरो, दूसरे साल कितना डिफरेंस, वन परसेंट, तीसरे साल कितना डिफरेंस, थ्री पॉइंट वन परसेंट, सही साफ साफ दिख रहा है कि नहीं। थर्टी परसेंट एस आई है आपका, thirty three point one percent आपका सी आई है। यहाँ पर जरा देखना कितना आ रहा है, सिक्स पॉइंट फोर वन परसेंट, ठीक है। ये मैंने आपको डिफरेंसेस लिखा के दिखाए, पहला साल, दूसरा साल, तीसरा साल, चौथा साल, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ और जब मैं तीसरा साल बोल रहा हूँ तो ये नहीं बोल रहा हूँ कि थर्ड ईयर का डिफरेंस है, ये ये टोटल टू इयर्स का डिफरेंस है, क्योंकि ये जो percentage लिखा हुआ है ये इंटरेस्ट है दो साल का। तो टू इयर्स का एस आई सी आई का डिफरेंस कितना है, वन परसेंट। थ्री इयर्स का कितना डिफरेंस है आपको देखो जरा ध्यान से, टोटल थ्री इयर्स का कितना डिफरेंस है वो आपका है three point one percent. Total four years का कितना डिफरेंस आपका आ रहा है, वो आ रहा है six point four one percent, ठीक है।
बस इतनी इन्फॉर्मेशन आप समझ लो। अब देखिए सर, यही आप ट्वेंटी परसेंट के लिए निकाल सकते हो, यही आप थर्टी परसेंट के लिए निकाल सकते हो, यही आप फिफ्टीन परसेंट के लिए निकाल सकते हो, तो वहाँ पर कहीं चैलेंजेस आपके सामने आने नहीं चाहिए। तो मैं आपको भी कुछ इंपॉर्टेंट सी I S I के डिफरेंसेस बता देता हूँ, वो आप थोड़ा ध्यान रखिएगा तो आपको आसानी होगी डिफरेंसेस लिखने में, आपको कोई तकलीफ कभी आएगी नहीं। चलिए देखते हैं, ठीक है। तो देखिए पहले तो मैं ज़रा डील करता हूँ कि एस I C I का जो डिफरेंस है टू इयर्स का, क्योंकि ये मोस्ट कॉमनली आस्क्ड है, ठीक है। तो टू इयर्स का जब डिफरेंस आपको एस I C I का लिखना होता है तो मैं आपको ज़रा बेसिक दिखा देता हूँ कि अगर मैंने यहाँ पर टेन लिया था, ten percent rate of interest जब लिया था तो आपने देखा था कि एस I C I का जो टू इयर्स का डिफरेंस आपके सामने आया था वो वन परसेंट आया था, ठीक है। आप जरा ट्वेंटी परसेंट लेके सोचो, ट्वेंटी परसेंट अगर आप लेके चलोगे तो आप कहोगे ट्वेंटी का होता है one point two into one point two, one point four four multiplying factor हो गया, फोर्टी फोर परसेंट आपका क्या हो गया C I, compound interest forty four percent हो गया। एस I कितना होगा फोर्टी परसेंट, ये वैल्यू कितनी हो गई फोर परसेंट। आप थर्टी परसेंट लेके देखना, थर्टी परसेंट लोगे तो वन पॉइंट सिक्स नाइन आपका आ जाएगा कंपाउंड इंटरेस्ट की करस्पॉन्डिंग मल्टीप्लाइंग फैक्टर, यानी सिक्सटी नाइन परसेंट। देखिए सर मैं क्या कर रहा हूँ, मैं कुछ जादू नहीं कर रहा हूँ। थर्टी परसेंट इंक्रीज अगर आप दो बार करते हो, क्योंकि सक्सेसिव percentage चेंज है और मैं दो साल के सी आई निकालना चाहता हूँ, तो ये one point three times one point three times आपका हो जाता है वन पॉइंट सिक्स नाइन टाइम्स, जिसको आप बोलते हो सिक्सटी नाइन परसेंट इंक्रीज। percentage में प्रॉपरली मैं इसको बता चुका हूँ। ये सिक्सटी नाइन परसेंट क्या है सर? कंपाउंड इंटरेस्ट है और क्या है, कुछ नई चीज़ नहीं है। तो यहाँ पर सिक्सटी नाइन परसेंट आपका कंपाउंड इंटरेस्ट हो गया और आपका सिंपल इंटरेस्ट कितना हुआ थर्टी परसेंट के हिसाब से दो साल का सिक्सटी परसेंट माइनस क्या नाइन परसेंट आ गया। अब देखिए एक पैटर्न अगर आप ऑब्जर्व करो तो देखिए टेन है तो यहाँ वन आ रहा है, ट्वेंटी है तो यहाँ फोर आ रहा है, थर्टी है यहाँ तो नाइन आ रहा है। अब जरा इस पैटर्न को मैं आपको समझा देता हूँ कि क्या है। देखो अगर यहाँ टेन परसेंट है तो आप क्या करो, जीरो हटा दो, यानी टेन से डिवाइड करके स्क्वायर कर लो, वो आपका एस I और सी आई का डिफरेंस आ जाएगा, ठीक है। कितने पीरियड का, दो साइकिल्स का, टू साइकिल्स, ये कुछ भी हो सकता है, दो साल हो सकता है अगर कंपाउंडिंग एनुअली है तो, अगर कंपाउंडिंग हाफ ईयरली है तो ये एक साल में दो साइकिल पूरी हो जाएंगी, एक साल का डिफरेंस हो जाएगा। अगर क्वार्टरली कंपाउंडिंग है तो ये चीज़ छः महीने की है, फिर तीन महीने तीन महीने। ट्वेंटी परसेंट है तो देखिए इसको भी टेन से डिवाइड करो, टू आ गया, टू स्क्वायर कितना हो गया फोर हो गया, थर्टी है टेन से डिवाइड किया थ्री आया, थ्री स्क्वायर कितना हो गया नाइन हो गया। तो ये आपका सी आई और एस I का डिफरेंस आ रहा है। अब कोई जनरल percentage भी है तो टेंशन मत लेना, जैसे मैंने कहा कि ट्वेल्व परसेंट है तो ट्वेल्व परसेंट में आपको सी आई और एस I का डिफरेंस निकालना है दो साल का, तो आप इसको टेन से डिवाइड करो कितना आ जाएगा one point two, one point two का स्क्वायर कर लो, वन पॉइंट फोर फोर percentage आ गया। यहाँ थोड़ा आपका रिएक्शन फास्ट होना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चंस में क्या होगा कि कई बार क्या होगा कि आपको percentage दिया जाएगा। जैसे मैं एक क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ कि भाई टेन परसेंट पर एनम जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट है और कंपाउंडिंग भी एनुअली की जा रही है, और मैं आपको ये बोलूँ कि भाई दो साल में जो सी आई और एस I का डिफरेंस है वो दस रुपये आ रहा है, तो बता दो प्रिंसिपल कितना है। अब दो साल की बात कर रहे हो आप, तो मुझे पता है कि यहाँ पर वन परसेंट आने वाला है difference, one percent of principal, और वो अगर आप टेन रुपीज़ के बराबर बोल रहे हो तो इसका जो हंड्रेड परसेंट होगा प्रिंसिपल का वो कितना हो जाएगा थाउजेंड रुपीज़।
ये आंसर हो गया प्रिंसिपल का। कई बार क्वेश्चन अलग तरीके से भी आ सकते हैं, जैसे उन्होंने क्या बोला आपसे ध्यान से समझना, वो ऐसे भी बोल सकते हैं कि भाई आपका जो प्रिंसिपल है ना वो दो सौ रुपये है। प्रिंसिपल अगर दो सौ रुपये है तो बोल देंगे कि एस आई और सी आई का डिफरेंस दो साल में जब कंपाउंडिंग एनुअली की जा रही है तो बोल देंगे कि भाई वो एस आई और सी आई का जो डिफरेंस आ रहा है वो two point eight eight rupees आ रहा है। तो बता दो कि जो कुछ भी पूछ सकते हैं आपसे, यहाँ से आपसे कंपाउंड इंटरेस्ट पूछ सकते हैं या रेट ऑफ इंटरेस्ट ही पूछ सकते हैं। रेट ऑफ इंटरेस्ट उन्होंने लेट से इस क्वेश्चन में नहीं दिया, उन्होंने आपको प्रिंसिपल दे दिया, उन्होंने आपको उठा के सी आई और एस आई का डिफरेंस दे दिया और पूछ रहे हैं कि बताओ कि क्या होगा रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो आप इसको देखना सी I S I का डिफरेंस और इसको इसके बेस पे कन्वर्ट करने की कोशिश करो कि कितना परसेंट दिया हुआ है मुझे। तो आप कहोगे ये मुझे साफ साफ दिख रहा है कि ये भाई वन पॉइंट फोर फोर परसेंट है, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? मुझे तो दिख रहा है, क्योंकि इसका जो वन परसेंट होगा वो टू होगा और ये टू पॉइंट एट एट है, ये वन पॉइंट फोर फोर परसेंट दिया हुआ है। अब जब ये वैल्यू मुझे मालूम चल गई कि one point four four percent of principal, तो जो प्रोसेस मैं फॉरवर्ड में लगा रहा था अब वो प्रोसेस मैं रिवर्स में लगाऊंगा। मैं यही सोचूंगा कि भाई one point four four percent difference कब आता है, आप कहोगे ट्वेल्व परसेंट पे आता है। इसका दूसरा तरीका क्या है कि ये नंबर लो, इसका स्क्वायर रूट ले लो, वन पॉइंट टू आ गया, टेन से मल्टीप्लाई कर दो, ये आपका इंटरेस्ट मिल गया। कई तरीके से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, पर अगर आपको ये अंडरलाइंग आइडिया है एस आई सी आई के डिफरेंस के दो साल का, तो आप आसानी से क्वेश्चंस कर पाओगे, आपको किसी फॉर्मूले की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए जो थ्री इयर्स का एस आई सी आई का डिफरेंस है वो उसके लिए भी आपको कोई फार्मूला नहीं याद करना है, उसमें भी यही प्रोसेस है। देखिए कि इसको आप कन्वर्ट करोगे एक दो तीन बार, तीन बार काउंट करेंगे और देखेंगे टोटल कंपाउंड इंटरेस्ट कितना है। सिंपल इंटरेस्ट तो आसानी से निकल आता है। जैसे मैंने आपको दस परसेंट वाले केस में अभी दिखाया था कि भाई थर्टी परसेंट आपका सिंपल इंटरेस्ट था और कंपाउंड इंटरेस्ट आपका आया थर्टी थ्री पॉइंट वन परसेंट, तो इनका जो डिफरेंस आया थ्री पॉइंट वन परसेंट, ये टेन परसेंट के लिए कितने कितने का हो गया, तीन साल का हो गया। ट्वेंटी परसेंट की बात कर लेते हैं थोड़ी देर के लिए। ट्वेंटी परसेंट को अगर आप थ्री टाइम्स लेके जाओगे सक्सेसिवली तो वो आपको देता है सेवेंटी टू पॉइंट एट percentage, ये आपका कंपाउंड इंटरेस्ट हो गया। और सिक्सटी परसेंट आपका हो जाएगा क्या, सिंपल इंटरेस्ट ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से थ्री टाइम्स का, तीन बार का डिफरेंस निकालो कितना आ गया, ट्वेल्व पॉइंट एट परसेंट। तो ये आपका क्या हो गया, S I minus C I for three years for twenty percentage. अब देखिए क्वेश्चन आपको एक बहुत ज़रूरी चीज़ मैं बताता हूँ कि आपको पहले तो ये देखना है कि कौन-कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट नंबर्स हैं जो यूजुअली रिपीट होते हैं। जैसे पाइथागोरियन ट्रिपलेट होता है भाई, उसमें कुछ पाइथागोरियन ट्रिपलेट आप ध्यान रखते हो। ऐसे ही बहुत सारे ऐसे नंबर हैं कि दो साल का तो आप तुरंत लिख दोगे, उसमें तो कोई चैलेंज ही नहीं है। इस percentage देखा, हाफ से डिवाइड, सॉरी टेन से डिवाइड किया, स्क्वायर करके लिख दिया। लेकिन जब तीन साल की बात आ रही है तो हमें थोड़ा सेलेक्टिव होना पड़ेगा। कैलकुलेट तो आप कोई भी कर सकते हो ड्यूरिंग एग्जाम, वो कोई भी percentage दे देंगे ना आपको, मैंने प्रोसेस बता दिया। प्रोसेस पता होने का यही तो फायदा होता है कि आप कभी भी कुछ भी कैलकुलेट कर लोगे। percentage रखा, तीन बार सक्सेसफुली लगाया, निकाल लिया कि कितना नेट कंपाउंड इंटरेस्ट है, डिफरेंस सिंपल इंटरेस्ट आ गया आंसर। लेकिन मैं आपको C I S I three years में कुछ इंपॉर्टेंट percentage बता रहा हूँ, बस उन्हीं को ध्यान रखना है। बाकी अगर कुछ आता है एग्जाम में तो बेहतर है, उसको कैलकुलेट ही कर लेंगे हम, तब भी हमें फार्मूले की ज़रूरत नहीं है। जैसे बाकी लोगों को इतने कठिन कठिन लंबे लंबे फार्मूले चाहिए, हमें नहीं चाहिए।
तो देखिए जब थ्री साल थ्री इयर्स के सी आई और एस आई की बात आती है, C I S I for three years, कुछ स्टैंडर्ड वैल्यूज लिख रहा हूँ, जरा ध्यान रखना इनको, ये बहुत काम आने वाले हैं। यहाँ रेट percentage लिख रहा हूँ। अब देखिए मैं बात कर रहा हूँ कि अगर मैंने percentage लिया फाइव परसेंट, तो फाइव परसेंट को अगर थ्री बार आप लिखते हो तो जो टोटल कंपाउंड इंटरेस्ट आपका आता है ना, वो आता है fifteen point seven six two five percentage. One point zero five into one point zero five into one point zero five कर लो, या हंड्रेड पे five percent five percent three times बढ़ा लो। अब ये जो थ्री इयर्स का डिफरेंस मैं लिखूंगा ना यहाँ पर, तो आपको पता है कंपाउंड इंटरेस्ट ये हो गया भाई, तो सिंपल इंटरेस्ट कितना हुआ, थ्री से फिफ्टीन परसेंट हो गया, तो ये आपका zero point seven six two five percentage हो गया फॉर थ्री इयर्स। टेन परसेंट अभी आपको थोड़ी देर पहले बता चुका हूँ कि थ्री पॉइंट वन परसेंट होता है। अब जरा ध्यान रखना, अगर आपने फिफ्टीन परसेंट लिया तो क्या होगा। देखिए जब आप फिफ्टीन परसेंट लेते हो, फिफ्टीन परसेंट ऑल तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है तीन साल के लिए, ठीक है। फिफ्टीन परसेंट के इंटरेस्ट जब भी आते हैं तो अक्सर दो साल का क्वेश्चन होता है, बट फिर भी मैं आपको ये भी बता देता हूँ, इसमें आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं और ना ही डरने की ज़रूरत है। देखिए आप इसमें करोगे क्या कि आप इसमें सिंपली जो नंबर आपको दिया गया है फिफ्टीन परसेंट को थ्री टाइम्स बढ़ाएंगे तो कंपाउंड इंटरेस्ट इसके करस्पॉन्डिंग होगा क्या, वो मैं आपके सामने लिख के दिखा रहा हूँ। ये आपका होता है fifty two point zero eight seven five percentage, ठीक है। ये वैल्यू आपके सामने आने वाली है। तो देखिए ये वैल्यू कितनी होगी, fifty two point zero eight seven five percent. ये आपका C I S I C compound interest होगा तीन साल का। सिंपल इंटरेस्ट क्या होगा, फोर्टी फाइव परसेंट होगा, माइनस करो तो ये आपका हो गया seven point zero eight seven five percent, right. पंद्रह परसेंट के लिए होगा, ट्वेंटी परसेंट के लिए लिख लो, थर्टी परसेंट के लिए लिख लो। ट्वेंटी परसेंट के लिए अभी आपको बताया मैंने ट्वेल्व पॉइंट एट परसेंट होता है, ठीक है। थर्टी परसेंट वैसे इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर आपकी इच्छा है तो आप लिख लेना, ठीक है। मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जो percentage मैंने आपको लिखा दिए हैं यहाँ पर, अक्सर जब थ्री इयर्स के कैलकुलेशन की बात आएगी तो इनका बहुत ज़्यादा रेपिटेशन होता है, ठीक है। यूजुअली इवन ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इनको आप, इसको भी आप चाहो तो भूल जाओ, लेकिन मुझे पता है आप भूल नहीं पाओगे तो याद रखना, ठीक है। फाइव परसेंट, टेन परसेंट और twenty percent, these are most important percentages जो कि इस्तेमाल किए जाते हैं सी आई के केस में, जब भी बात होती है सी I S I के डिफरेंस की या फिर सी आई निकालने की। इनका ज्ञान होना तीन साल के लिए बहुत ही फायदेमंद आपके लिए होने वाला है। इन तीनों को ध्यान रखना बस, ठीक है। बाकी जो भी percentage होंगे करेंगे, उसको हम निकाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, आपको किसी फॉर्मूले की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए कुछ क्वेश्चन देखते हैं जो इस साल मेंस में आए और देखते हैं उनको करना कैसे था। फिर हम और भी क्वेश्चन करेंगे अगले lesson में, हम और सारे क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे। अभी इसमें हम फोकस करते हैं कि इस साल के क्या क्वेश्चन थे और उनको हम कैसे करने वाले हैं, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है ये जो मैंने पिक किया है C G L two thousand seventeen mains का क्वेश्चन है। पढ़ते हैं क्या कह रहा है। ये कह रहा है कि एक अमाउंट है on a certain principal in three years a twelve percent rate of interest compounded annually is rupees twelve thousand. तो बताना है कि अमाउंट चौथे साल के अंत में क्या होगा। देखो उन्होंने क्या किया है, इन्होंने बोला कि भाई किसी भी अमाउंट को तीन साल में जब हमने रखा ट्वेल्व परसेंट के इंटरेस्ट पे तो हमें बारह हज़ार रुपये मिले, राइट। ये दिया हुआ है, वो अमाउंट बारह हज़ार हो जाता है। तो बताना है फोर्थ ईयर में क्या होगा। अब देखिए कंपाउंड इंटरेस्ट का जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो क्या है, सक्सेसिव percentage चेंज का। अगर आपको थर्ड ईयर के एंड में मालूम है कि ये ट्वेल्व थाउजेंड है तो फोर्थ ईयर के एंड में क्या होगा सर, ये रेट ऑफ इंटरेस्ट लगा के बढ़ा दो, यही तो होता है। अब इसको आप कौन सा सवाल बोलोगे कि ये कंपाउंड इंटरेस्ट का कोई कठिन सवाल है? बिल्कुल भी नहीं। थर्ड ईयर के एंड में जो अमाउंट होगा उसमें बारह परसेंट और लगा देंगे, फोर्थ ईयर के एंड में अमाउंट मिल जाएगा। मुझे पता है कंपाउंड इंटरेस्ट के केस में अगर एनुअल कंपाउंडिंग हो रही है तो मेरी साइकिल एक एक साल की होगी, तो तीन साल के अंत में अमाउंट मालूम है, चौथे साल के अंत में निकालने के लिए मुझे बारह परसेंट इसका ऐड करना है, मुझे आंसर आ जाएगा। अब इसमें समय का व्यर्थ नहीं करना है, थर्ड ऑप्शन कैसे मार्क करना है भाई, टेन परसेंट इसका कितना होगा, बारह सौ होगा। ट्वेल्व परसेंट क्या होगा, आपको पता है कि हज़ार से दो हज़ार के बीच में होगा। आप थोड़ा सा भी दिमाग लगाओगे तो पता भी चल जाएगा कितना है आपका, चौदह सौ चालीस है, ठीक है। तो बारह हज़ार में अगर चौदह सौ चालीस हम जोड़ रहे हैं तो थर्टीन थाउजेंड प्लस जाएंगे, फोर्टीन थाउजेंड नहीं पहुंच पाएंगे। तो एक ही ऑप्शन तेरह से चौदह के बीच में उसका करेक्ट होना उसकी मजबूरी है। ये SSC का एक्चुअल क्वेश्चन है इस साल का मीन्स का, ठीक है। बट स्टिल अगर आपको कैलकुलेट करना था तो आप निकाल लेते कि वन परसेंट वन ट्वेंटी है, तो ये वैल्यू आपकी हो गई वन फोर फोर ज़ीरो, और यहाँ पर आपकी वैल्यू निकल के आ गई जो भी आप निकालना चाहते थे। अब देखिए ये जो अमाउंट है ये क्या है, ये उस फोर्थ ईयर का इंटरेस्ट है। एक पॉइंट मैं आपको यहाँ पर और भी बताऊंगा कंपाउंड इंटरेस्ट के बारे में कि जैसे आपका प्रिंसिपल हर एक साइकिल के लिए ट्वेल्व परसेंट से बढ़ रहा है इस केस में, है ना, इंटरेस्ट भी हर साल ट्वेल्व परसेंट से बढ़ेगा इस केस में। इसका मतलब ये हुआ कि भाई अगर मुझे इस साल का इंटरेस्ट निकालना होता तो मैं ऐसे सोच सकता हूँ कि भाई ये बारह परसेंट ज़्यादा होगा, ऐसे ही सोचना है आपको, इस साल का इंटरेस्ट निकल आएगा। तो हर साल जैसे हम प्रीवियस ईयर के अमाउंट को इस साल के अमाउंट से कंपेयर करेंगे तो अगर वो रेट ऑफ इंटरेस्ट से बढ़ा होता है तो इंटरेस्ट भी वैसे ही रिलेटेड होते हैं। इससे भी बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, है ना। तो इंटरेस्ट अगर आपको पता है कि एक साल का इंटरेस्ट मालूम है तो जो नेक्स्ट ईयर का इंटरेस्ट होगा वो भी आर परसेंट से ही इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। तो इसको इस्तेमाल करके भी बहुत कई सारे क्वेश्चन आसानी से हो सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है कि the amount received at ten percent per annum compound interest after three years, ये दिया हुआ है, आपसे बोल रहे हैं कि प्रिंसिपल बता दो। मैंने आपसे बोला था कि SSC को बहुत ज़्यादा मोहब्बत है टेन परसेंट के इंटरेस्ट से, तो इन्होंने टेन परसेंट दिया, एनम पर एनम कंपाउंडिंग यानी एनुअल कंपाउंडिंग कर रहे हैं, तीन साल की बात कर रहे हैं। आपको दिमाग भी नहीं लगाना है सर कि जो अमाउंट होगा वो क्या होगा। आपको कि जो भी अमाउंट होगा वो पहले से thirty three point one percent ज़्यादा होगा।
ठीक है, क्योंकि जो भी अमाउंट दिया हुआ उसमें हम 33.1% ऐड करेंगे तो मुझे नया अमाउंट मिल जाएगा। कंपाउंड इंटरेस्ट 10% का तीन बार में बताया था मैंने, 33.1% होता है, बस लिख दिया। अब जरा देखो कौन सा ऐसा ऑप्शन है कि इसको मैं इतनी वैल्यू से बढ़ाऊं तो मुझे 1,19,790 मिल जाए। डिवाइड करना चाहते हो करो, मुझे पसंद नहीं, नहीं करूँगा। आप कहोगे ये तो नहीं हो सकता क्योंकि इसको अगर मैंने 33.1% से बढ़ाया तो मुझे 1,30,000 से ऊपर की वैल्यू मिलने वाली है, ये नहीं हो सकता। आप कहोगे कि तो फिर क्या इसके बारे में सोचें? मैं कहूँगा देखो इसके बारे में भी मत सोचना क्योंकि ये भी नहीं होगा। 75,000 में अगर आप 33.33% जोड़ दो यानी 1/3 जोड़ दो तो ये 100 होता है, 100 होता है। 75 100 हो जाता है भाई, याद ही होगा ना आपको। 75 में अगर आप प्लस वन बाई थ्री करोगे तो 100 मिलेगा और वन बाई थ्री तो आपका 33.33% होता है, तो ये भी पॉसिबल नहीं है। इवन आप 80 को भी रिजेक्ट कर सकते थे इसी logic से कि 80 का अगर आप 33.33% बढ़ा देते, लेट से 1/3 निकालते तो भी कितना आता, लेस देन 27,000। 27,000 इसमें ऐड कर दोगे तो भी 1,07,000 के आसपास पहुंचोगे आप। एक ही ऑप्शन पॉसिबल है, वो है पहला। आपको मैच करना है आप कर लो, मुझे नहीं करना है, ठीक है। इसके अलावा कोई ऑप्शन पॉसिबल है ही नहीं, इसमें कोई आंसर नहीं हो सकता। ये SSC के एक्चुअल क्वेश्चन है, क्योंकि आप लोग कई बार कहते हो ना कि ऑप्शन अगर बहुत करीब हो गए तो क्या होगा। ये इस साल के टीयर 2 का क्वेश्चन है। देखिए ऑप्शन का करीब होना भी, बहुत करीब होना जो भी है, तो जब एक्चुअली निकालने की बात आएगी तो निकाल डालेंगे, वो कोई ऐसा कमाल नहीं है आपके लिए। बाकी लोग भले ही फॉर्मूला लगा के परेशान रहेंगे, देखिए आप वो भी निकाल लोगे, मैं आपको समझा देता हूँ। लेट से कि आपको एक्चुअल वैल्यू निकालनी है यहाँ पर, है ना, ये वैल्यू आपको दी है 119750, ठीक है। अब आप मान ही नहीं रहे हो मेरी बात, करो नहीं नहीं मुझे एक्चुअली ही निकालना है, क्या करूँ? तो मैं कहूँगा कुछ मत करो, आप सिंपल से देखो हर स्टेज पे 1.1 मल्टीप्लाइंग फैक्टर होने वाला है, ठीक है। तो आप 1.1.1 से डिवाइड करते चले जाओ तो भी आंसर आ जाएगा। आपको ए बी रूल पढ़ा चुका हूँ कि सर इस डायरेक्शन में अगर प्लस टेन परसेंट होता है तो यहाँ पर ये माइनस वन बाई इलेवन होगा, माइनस वन बाई इलेवन निकाल के माइनस करो, ये निकलेगा, फिर ये निकलेगा, सब निकल आएगा, ठीक है। तो टेंशन नहीं लोगे तो सब हो जाएगा, लोगे तो कुछ नहीं होगा, है ना। तो यहाँ पर देखिए प्रोसेस जब एग्जैक्ट निकालने की बात आएगी तो निकाल लेंगे हम, वो कोई बड़ा चैलेंज नहीं है। लेकिन सवाल ये कि अगर ऑप्शन इस तरह से दिए तो उनका यूज़ करो। और फिर से आप देखो इस क्वेश्चन में उन्होंने कौन सा भयानक कॉन्सेप्ट यूज़ किया, कोई भयानक कॉन्सेप्ट कंपाउंड इंटरेस्ट की जरूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है कि in how many months will 8000 yield 2648 compound interest, मतलब इतना कंपाउंड इंटरेस्ट कितने महीनों में मिलेगा अगर 20% पर एनम कंपाउंडिंग की जा रही है और वो भी सेमी एनुअली की जा रही है। अब देखो इन्होंने क्या किया, मैं वही कर रहा हूँ, इनका जो 10% वाला प्यार है वो गया नहीं। 20% अगर आपका पर एनम इंटरेस्ट रेट है और आपने कंपाउंडिंग हाफ ईयरली करी, सेमी एनुअली का मतलब हाफ ईयरली, तो उस छः महीने का इंटरेस्ट कितना हो गया 10%, यानी फिर से वापस आ गया 10% वाला स्ट्रक्चर। और जैसे ही 10% वाला स्ट्रक्चर वापस आया मुझे आंसर भी पता चल गया कि 18 है। कैसे भाई? आप कहोगे इस नंबर को देखते देखते एक फीलिंग आई, वो फीलिंग आई गई कि ये 30% से थोड़ा सा ज़्यादा है, देखो ना इंटरेस्ट को ध्यान से देखो, 8000 आपका बेस है, 2400 आपका 30% होता, तो ये 30% है, थोड़ा ज़्यादा है, और ऐसा भी नहीं है कि ये ज़्यादा आगे निकल गया, 46.41% नहीं है, ये 30% है, थोड़ा ज़्यादा। जैसे आपने आइडेंटिफाई किया, ये कब होगा, 3 साइकिल्स में। 3 साइकिल्स का मतलब 6 मंथ्स की 3 साइकिल्स, यानी कितना हुआ 18 मंथ्स। देखो कितनी आसानी से क्वेश्चन निकल रहा है। अगर आपको 10% का बेसिक आइडिया जो SSC को बहुत प्यारा है, आप कोई भी पेपर उठा के देखो 2016, 2015, हर साल 10% पे सवाल तो होता ही होता है। यहाँ पर उन्होंने लिखा 20, लेकिन जब सेमी एनुअली की बात कर ली तो ये 10% ही हो गया। तो हमने क्विकली आइडेंटिफाई किया कि ये percentage 30% से थोड़ा ऊपर होगा, यानी एक्चुअली होगा ये 33.1 वाला, और कुछ हो ही नहीं सकता है, 33.1% ही हो सकता है, क्योंकि यहाँ साइकिल आप जरा देखना, ये 2 साइकिल लिखी हुई है, यहाँ ये 5 साइकिल लिखी हुई है, यहाँ पर ये 4 साइकिल लिखी हुई है, यहाँ पर ये 3 साइकिल लिखी हुई है। तो जब ये कंप्लीट साइकिल्स की बात कर रहे हैं हमसे, तो जो percentage होगा वो हमारे स्टैंडर्ड रिजल्ट वाला ही तो होगा, द आपका 21%, 33.1%, 46.41%, ठीक है। आसानी से आंसर आएगा। आप क्वेश्चन देखोगे और मार्क करोगे, देखते हैं कि 30% थोड़ा सा ऊपर, 3 साइकिल्स हो गया आंसर, कितना, 6 इंटू 3, 18 मंथ्स। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब देखो इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, ये कह रहा है what is the rate of interest if simple interest earned on a certain sum for the third year is rupees 2000 and compound interest earn in 2 years is given. देखो इस क्वेश्चन में ध्यान से सोचना, सिंपल इंटरेस्ट का मैंने आपको एक ही फंडा छोटा सा बताया, वो ये बताया कि सिंपल इंटरेस्ट हर साल सेम रहता है। तो आप कह दो कि सिंपल इंटरेस्ट 2000 है या तीसरे साल का या फिर पहले साल का, एक ही बात है, सिमिलर सिंपल इंटरेस्ट तो सेम रहेगा। साथ में आपको ये भी पता है कि पहले साइकिल के लिए सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट सेम होते हैं। तो यहाँ पर उन्होंने कहा थर्ड ईयर का 2000 है, पहले साल का भी टू ही थाउजेंड होगा, और पहले साल में सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट बराबर होगा, क्योंकि उन्होंने कंपाउंडिंग की बात नहीं करी है। जब कंपाउंडिंग की बात नहीं की जाएगी तो वो एनुअल कंपाउंडिंग होगी। तो यहाँ पर एनुअल कंपाउंडिंग की बात हो रही है। तो 2000 अगर पहले साल का इंटरेस्ट हो गया सिंपल इंटरेस्ट, तो वही कंपाउंड इंटरेस्ट भी होगा, क्योंकि पहले साल में कोई डिफरेंस होता ही नहीं है। आगे बढ़ूंगा, फिर मैं कहूँगा इसका मतलब ये हुआ भाई कि दूसरे साल का इंटरेस्ट कितना हो गया 2160। टोटल कितना दिया है 4160 टोटल सी आई। आप कहोगे यहाँ से यहाँ का जो चेंज है ना ये 160 रुपीज़ का है। मैं आपको अभी बता चुका हूँ कि किन्हीं भी टू कंजिक्यूटिव ईयर्स का जो चेंज होता है वो रिप्रेजेंट आप कर सकते हो रेट परसेंट से। तो ये 160 रुपीज़ का जो चेंज आपका है ये सिंपली आपको बता देगा कितना परसेंट रेट इंटरेस्ट है। 162,000 का कितना परसेंट है, आप कहोगे 8% है, ये तो साफ साफ दिख रहा था। आंसर ऐसे ही ओरली मार्क कर पाओगे। ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी मत रखिए थॉट में, सिंपल थॉट, आंसर आसानी से निकलेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं क्या कह रहा है। सीजीएल 17 मेंस का सवाल कह रहा है कि 3 इयर्स में सिंपल इंटरेस्ट प्रिंसिपल से 15% बढ़ जाता है। तो कह रहा है what will be the approximate compound interest earned on rupees 15 lakh in 3 years at the same rate.
बहुत ही आसान सवाल है अगर आप इसको समझने के लिए तैयार हैं तो, ठीक है, नहीं है तो मुश्किल होगी, फिर भी मैं समझा के ही रहूँगा, जैसे आपकी ज़िद है मेरी भी ज़िद है, ठीक है। देखिए 15% अगर आपको पता है SI होगा तो थोड़ी देर पहले का डिस्कशन याद करना, क्या बताया था मैंने, 5% इंपॉर्टेंट है भाई 3 साल में, उसमें CI कितना होता है 15.7625 percentage होता है सर, लिख दिया मैंने। अब जरा करना मुझे क्या है, मुझे 15 लाख का अमाउंट दिया है, उसका मुझे ये निकाल लेना है, इतना परसेंट, यही आंसर होगा। ये 15 लाख का निकालना है तो ये निकालना है ऑफ 15 लैक्स। ये देखते ही आंसर आ चुका है, बट फिर भी मैं समय लगाऊंगा, वरना आप कहोगे बहुत जल्दी लगा देते हो सर। 15 लाख का 15% निकालना 2.2 लाख आ जाएगा, 15 इंटू 1.5 आप कर लो, 0.15 कर लो, 2.25 आ जाएगा। फिर ये जो वैल्यू लिखी हुई है ना, इसको ज़रा ध्यान से देखना, ये वैल्यू लिखी है 0.7625%। तो देखो 2.25 तो मुझे दिख गया, अब बाकी के जो आंसर है ना ये तो बहुत ही वाहियात आंसर है, ये तो नहीं है होगा। अब इसमें क्या आप देख रहे हो कि 1 जुड़ने वाला है क्या भाई, 0.7625% दिया हुआ है। इसका जो 1% होगा ना, इसका जो 1% होगा वो कितना होगा, 0.15 लाख होगा। अब इतना समझदारी आपके अंदर होनी चाहिए कि अब आप आंसर को मार्क कर दो। क्यों सर? क्योंकि 15 के बाद का जो percentage है वो 1% से कम है। 1% से जो कम वैल्यू होगी वो 0.15 लाख से कम होगी। 0.15 लाख से कम होगी, इसका मतलब मुझे इसमें 0.15 से थोड़ा सा कम ऐड करना पड़ेगा। तो वो वैल्यू क्या होगी, एक ही पॉसिबल है, क्योंकि 2.87 की तो संभावना ही नहीं है। तो देखो इतना क-, सवाल जो आपको मुश्किल लग सकता था, मुझे नहीं पता कि आपके पास कौन सा फार्मूला इस क्वेश्चन के लिए दिमाग में रखा है। जो भी फार्मूला रखा है प्लीज़ उसे आज ही निकाल के फेंक दीजिए, दिमाग में थोड़ा जगह खाली होगी, कुछ और अच्छी चीज़ें स्टोर करें, ठीक है। इतना आसान था, इस क्वेश्चन में कलम नहीं उठानी थी, मैंने आंसर को डायरेक्टली मार्क नहीं किया था जानबूझ के, ताकि आप बाद में कंप्लेन ना करो। लिखते हो ना आप कमेंट में जाके कि इतना तेज मत किया करिए, तो नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आप इसका logic समझो क्या है। पंद्रह परसेंट, पंद्रह दशमलव सात छः दो पाँच परसेंट, बस इतना। तो 15% इसका 2.25 होगा, ये मुझे पता है 0.15 से कम होगा क्योंकि 1% इतना है, इससे कम होगा, तो आंसर आपको 2.36 तुरंत मिल जाएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं क्या कह रहा है। कह रहा है कि सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर के एंड में जो कंपाउंड इंटरेस्ट में, कंपाउंड इंटरेस्ट मतलब लगाया गया उस पर एट कंपाउंड इंटरेस्ट एक प्रिंसिपल पे वो 9600 और 10,272 रेस्पेक्टिवली है, तो रेट इंटरेस्ट कैसे, आसान सवाल संभव ही नहीं है भाई। कंपाउंड इंटरेस्ट में क्या है, अगर आप दो कंजिक्यूटिव ईयर्स को पकड़ रहे हो तो कितनी बार हम, मैं आपको बोल के बता चुका हूँ अभी कि ये रेट परसेंट से बढ़ जाएगा बस, और कुछ नहीं होना। अब रेट परसेंट ही निकालना है तो उसी में आपको जितनी तकलीफ है वो होगी, वो भी होनी नहीं चाहिए, क्योंकि आप कहोगे कि ये तो मुझे दिख रहा है कि 672 रुपीज़ का इंक्रीज़ हो रहा है आपका, ठीक है, 672 का इंक्रीज़ है और ये वैल्यू आपकी दी है 9600, तो आपको यही बताना है कि कितने टाइम्स।
सो मुझे रफली दिख रहा है कितने टाइम्स, सेवन टाइम्स। क्यों भाई? 96 आपका वन परसेंट होगा और रफली आप सेवन टाइम्स लोगे भाई, ये सेवन हंड्रेड से थोड़ा सा कम है, सेवन हंड्रेड माइनस ट्वेंटी एट है, नाइन्टी सिक्स इंटू सेवन होगा, इसलिए सेवन परसेंट रेट इंटरेस्ट आ गया। बिल्कुल बेसिक स्ट्रक्चर को टेस्ट किया गया percentage के, कोई भी कॉम्प्लेक्सिटी नहीं और आपको परेशान होने की ज़रूरत भी नहीं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए फिर क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं क्या कह रहा है। कह रहा है what is the difference in compound interest earn in one year on a sum of rupees ten thousand at forty percent per annum compounded quarterly and annually. देखो जरा, टेन परसेंट वाली जो SSC की मोहब्बत है वो बरकरार है। फोर्टी परसेंट पर एनम बोला और क्वार्टरली कंपाउंडिंग की बात कर ली, तो जब क्वार्टरली कंपाउंडिंग की बात करोगे तो हम फोर्टी परसेंट बाई फोर करेंगे, वो वैल्यू कितनी हो जाएगी एक क्वार्टर का इंटरेस्ट टेन परसेंट सर। अब जरा ध्यान से देखना, कंपाउंड इंटरेस्ट में एनुअल कंपाउंडिंग की बात कर रहे हैं और एक साल का ही पीरियड बोल रहे हैं, तो भाई कंपाउंड इंटरेस्ट सिंपल इंटरेस्ट एक ही बात हुई। अब इंटरेस्ट में जो डिफरेंस निकालना है सर वो कैसे निकालोगे आप? टेन थाउजेंड यहाँ दिया हुआ है, आप क्वार्टरली अगर कंपाउंडिंग किया तो एक साल में टेन परसेंट के कितने पीरियड्स आ जाएंगे, फोर साइकिल्स आ जाएंगे। आपको पता है ten percent four cycles forty six point four one percent, class की शुरुआत में ही बताया था मैंने आपको। और जब एनुअल कंपाउंडिंग की बात करोगे भाई तो वो तो फोर्टी परसेंट ही रहेगा। इन दोनों का जो डिफरेंस आने वाला है वो सिक्स पॉइंट फोर वन परसेंट आने वाला है। अब ये सवाल इक्विवेलेंट है कि भाई सी आई और एस आई का डिफरेंस चार साइकिल का टेन परसेंट के हिसाब से क्वार्टर रेट ऑफ इंटरेस्ट है, उसके हिसाब से क्या होगा, six point four one percent होगा। इन्होंने कंपाउंड इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट बोल दिया, बट एक साल की कंपाउंडिंग बोल दी जिसकी एनुअल, उसमें क्या ही फर्क है, वो सी I S I एक ही है। ये वैल्यू बतानी है सर किसका, टेन थाउजेंड का। क्या हो गया आंसर, सिक्स फोर वन। आपको समय भी नहीं लगेगा, जब आप थोड़ा सा इसमें अभ्यस्त हो जाओगे ना, ये percentage वैल्यूज आपके दिमाग में घूमने लगेंगी ना जब अपने आप, तो फिर ऐसे क्वेश्चन देख के मार्क करोगे। मेंस का सवाल है कंपाउंड इंटरेस्ट का, बट सवाल ये है कि क्या एफिशिएंसी आपकी इतनी है। आप इन सवालों को लगाने में बहुत टाइम लगाते हो क्योंकि आप रटते हो फॉर्मूला, तो फॉर्मूला भूल जाइए, समझदारी से ध्यान देंगे और थोड़ा सा इनकी कमजोरियों को अगर हम फ़ायदा उठाएंगे, जिस तरह से ऑप्शन देते हैं, जिस तरह से क्वेश्चन देते हैं, तो आप बहुत आसानी से क्वेश्चंस करके आओगे एग्जाम में। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है कि अगर compound interest receive on a certain sum in the third year is this, what will be the compound interest for the fourth year on the same amount if rate of interest is nine percent. तो मैंने आपको ये भी, ये भी समझाया था भाई, सब फंडामेंटल बेसिक मैं आपको छोटा छोटा बता चुका हूँ, उसी की ज़रूरत है। कह रहे हैं कि कंपाउंड इंटरेस्ट अगर एक अमाउंट में थर्ड ईयर में इतना मिला, थर्ड ईयर में, ये लैंग्वेज बहुत ज़रूरी है, तीसरे साल का कंपाउंड इंटरेस्ट अगर आपको मालूम है चौथे साल का निकालना है ना तो नौ परसेंट बढ़ाना है आपको और कुछ भी नहीं करना है। अब देखिए आप खुद ही कहोगे कि भाई किसी चीज़ को अगर नौ परसेंट बढ़ाना है, बारह हज़ार के आसपास की वैल्यू को नौ परसेंट बढ़ा के हम जो ना चौदह हज़ार नहीं कर सकते हैं, ना ही पंद्रह हज़ार कर सकते हैं, ना ही सत्रह हज़ार कर सकते हैं। भाई अगर टेन परसेंट भी बढ़ा देंगे ना तो भी आप देखो तेरह हज़ार समथिंग में ही रहोगे आप। ऐसे ऐसे तो ऑप्शन आपको देते हैं कि आपको कहीं कोई तकलीफ भी ना हो, ठीक है। तो नौ परसेंट भी दिया तो हम दस परसेंट का यूज़ करके निकाल पा रहे हैं कि टेन परसेंट ही रफली बारह सौ दस होगा, जो तेरह हज़ार कुछ होगा, तो आंसर हमारा इतना बड़ा नहीं आ सकता जो उन्होंने ऑप्शंस दिए हैं, ठीक है। तो वो बात अलग है, आप शंका हमेशा करते रहते हो कि एग्जाम में ऑप्शन बहुत करीब आ गया तो आप खुद ही देखो ये एक्चुअल मेंस के सवाल है, वो करीब भी करेंगे तो कितना करेंगे, देखो जरा कितना दूर दूर रखा है ऑप्शंस को, हज़ार हज़ार की दूरी बना के रखते हैं, ठीक है। करीब भी लाएंगे पाँच सौ की रखेंगे एग्जाम में तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एनीवेज टेंशन मत लो आप, परेशान मत हो बिल्कुल भी, है ना। थोड़ा ऑप्शन एलिमिनेशन प्रैक्टिस करो क्योंकि ये एग्जाम में यूज़ होगा, आप जितना डाउट अपने ऊपर करना है करते रहो, ठीक है। जब एक्चुअल कैलकुलेशन की बात आएगी तो ये कौन सा भयानक सवाल है, मैं आपको बता रहा हूँ वो भी हो जाएगा। कैसे, नौ परसेंट निकालना है ना सर, तो एक सौ इक्कीस इंटू नौ कर लो, राइट। तो एक सौ इक्कीस इंटू नौ अगर आप निकालने जाते हो तो आप कहोगे एक सौ बीस इंटू नौ करूँगा मैं, ठीक है। अगर आपको मल्टीप्लिकेशन करना है तो आप कहोगे हो जाएगा वन ज़ीरो एट ज़ीरो और ये हो गया nine, one zero eight nine जोड़ देना है। अब बताओ एक्चुअल कैलकुलेशन भी अगर करना है तो ये कौन सा भयावह सवाल है, नहीं वो भी कर दिया देखो आपने। आप अगर जिद कर रहे थे, आप नहीं मान रहे थे, तो मैंने कहा चलो आपको मैं वो भी करके दिखाई देता हूँ, ठीक है, है ना। तो ये आपको समझने की ज़रूरत है कि ऑप्शन एलिमिनेशन जब जब होगा करेंगे, नहीं होगा तो कैलकुलेट भी कर लेंगे, ऐसा क्या है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन जरा देखो क्या कह रहा है कि amount received at ten percent per annum compound interest after three years is this, तो बताना है इसका प्रिंसिपल क्या होने वाला है। देखो जरा, SSC की मोहब्बत बरकरार, ten percent per annum compound interest तीन साल, आपको पता है क्या होगा, thirty three point one percent तो आपका कंपाउंड इंटरेस्ट होने वाला है, thirty three point one percent. और ये आपका जो वैल्यू दिया हुआ है ये अमाउंट का वैल्यू दिया। अब देखो कौन से ऑप्शन को बढ़ाएं कि ये मिलेगा आपको। अभी ये वैल्यू हम देख चुके हैं शायद कि ये नहीं देता है, सेवेंटी फाइव जब होता है तो वो दस के पास पहुंचेगा, एट्टी भी होगा तो एट्टी की पॉसिबिलिटी बनी थी अगर आपको ध्यान हो तो, है ना। नाइन्टी अगर लेंगे थर्टी परसेंट अगर आपने बढ़ा दिया तो वन वन सेवन हो जाएगा, नहीं हो सकता है, ठीक है। अब देखिए ये जो क्लियर कट रिजेक्शन मैंने कर दिया, इसके बाद जरा एट थाउजेंड के बारे में सोचते हैं, क्योंकि मुझे पता है कि अगर ये एट्टी वन हंड्रेड होता, thirty three point three three percent बढ़ाते इसको तो ये वन जीरो सेवन के आसपास जाता है। अब जरा एट थाउजेंड को चेक कर लेते हैं, अगर ये गलत होगा तो भैया कोई बात नहीं, ठीक है। तो आप जरा बस ये देख लो कि एट थाउजेंड से अगर हमने शुरू किया, ये हमारा जो अमाउंट अगर इनिशियली एट थाउजेंड है और ये वैल्यू हमारी इतनी दी हुई है, तो क्या ये डिफरेंस thirty three point one percent है या नहीं है। आप कहोगे ये भाई वैल्यू एट थाउजेंड है, ये वैल्यू ten thousand six forty eight है, इनका जो डिफरेंस है वो two thousand six hundred forty eight आ रहा है।
ठीक है, आप जरा ध्यान से समझना है यहाँ पर, क्योंकि 8500 अगर होता तो ये नहीं होता, क्योंकि 500 अगर यहाँ आप बढ़ाओगे तो 500 यहाँ कम हो जाएगा, और 500 अगर यहाँ कम होगा तो ये 2000 के आसपास आएगा, जो कि 30% भी नहीं रहेगा। इतना देख के भी आप आंसर लगा सकते थे, बट एनीवेज अगर आप कैलकुलेट करना चाहते हो तो आप करके देख लेना, ये 33.1% ही आएगा, इसकी मजबूरी है। तो आप देखो एक्चुअल कैलकुलेशन भी करनी नहीं पड़ रही है क्वेश्चंस में, ऑप्शंस को देख के हम आइडिया लगा पा रहे हैं कि हमारा आंसर क्या होगा, और वो क्यों कर पा रहे हैं, क्योंकि हमें पता है कि 10% का रिजल्ट 3 साल के बाद क्या होता है, वो होता है 33.1% इंक्रीज। ऐसे करोगे आसानी से आंसर आएंगे बिना किसी प्रॉब्लम के। अगला क्वेश्चन देख, चलिए क्वेश्चन नंबर 10 देख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 10 क्या कह रहा है कि in how many years rupees 25,000 yield rupees 8275 is compound interest at 10% per annum compounded annually. देखिए क्वेश्चन पढ़ते ही आंसर अगर आपने नहीं लगाया तो ये एक महापाप है। कैसे भाई, 10% आपने फिर से उठा के हमें दे दिया। अब ये साफ साफ मुझे दिख रहा है कि ये 3 साइकिल के बाद मिलेगा, लगभग 30% के थोड़ा सा ऊपर है, 40% नहीं है सर, 30% से थोड़ा सा ऊपर है, तो एक ही पॉसिबिलिटी है क्या, 33.1%, क्योंकि आपने जो ईयर्स दिए हैं इंटीजर में दिए हैं 2 4 5 6 5 3, तो बस 3 ही पॉसिबल है। 4 में तो 46.41% होता है। ये दिख रहा है मुझे साफ साफ कि ये 30% से थोड़ा सा ऊपर है। 25,000 का 30% क्या होगा सर आप बताओ, 250, यहाँ पर आप निकालो 10%, 2500 इंटू 3, 7500 से थोड़ा सा ज़्यादा अगर निकालोगे तो 33.1% मिलेगा, आंसर आ चुका है। ठीक है, तो मेरे राह पे अगर चलोगे तो एग्जाम में SI CI के क्वेश्चन आपके लिए बिल्कुल मजाक ही होंगे और कुछ नहीं होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं क्या कह रहा है कि सिंपल इंटरेस्ट जो है एक सर्टेन सम पे थर्ड ईयर का दिया है 1750, compound interest earn for 2 years दिया हुआ है और हमें रेट परसेंट निकालना है। सर जी अगर सिंपल इंटरेस्ट दे दिया उन्होंने थर्ड ईयर का तो वही फर्स्ट ईयर का भी होगा, वही सेकेंड ईयर का भी होगा, सिंपल इंटरेस्ट तो हर साल सेम ही रहता है। ठीक है, तो जब इन्होंने बोला कि 1750 सिंपल इंटरेस्ट है थर्ड ईयर का, तो आपको पता है कि पहले साल का सिंपल इंटरेस्ट यही होगा। और जब कंपाउंडिंग एनुअली होती है, क्योंकि यहाँ कंपाउंडिंग के बारे में इन्होंने कुछ भी नहीं बोला है, जब कुछ नहीं बोला है तो वो एनुअल कंपाउंडिंग होती है, तो जो सिंपल इंटरेस्ट होता है वही कंपाउंड इंटरेस्ट होता है पहले साइकिल का। तो भाई मुझे ये मालूम है कि 1750 मेरा कंपाउंड इंटरेस्ट है पहले साल का। अब टोटल 2 इयर्स का कंपाउंड इंटरेस्ट इन्होंने दे दिया है, तो मैं सेकेंड ईयर का भी कंपाउंड इंटरेस्ट निकाल सकता हूँ, पहले साल का मालूम है, उनका जो percentage चेंज होगा वही रेट परसेंट होगा। ये डिफरेंस निकालने में जितना टाइम लगेगा लगेगा आपको। तो आपको दिख रहा है साफ साफ कि ये 1872.5 है, मुझे दिख रहा है, आपको पता नहीं दिख रहा है कि नहीं। ठीक है, आप जोड़ के देख लेना। मैं एडिशन थोड़ा फास्ट करता हूँ, सब्ट्रैक्शन फास्ट करता हूँ, आप भी करिए। ये डिफरेंस फिर मैंने देखा तो ये डिफरेंस मेरा आ गया 100, तो साफ साफ दिख रहा है 22.5 मुझे साफ साफ दिख गया। अब जैसे ही मुझे ये देखा, मुझे आंसर मार्क करने में एक सेकंड भी नहीं लगेगा कि भाई आंसर हो गया 7%। कैसे? आपको पता है कि 17 टाइम्स 7 अगर आप लेते हो तो कितना मिलता है आपको, सेवनटीन टाइम सेवन आपका वन वन नाइन होता है कि नहीं होता है? ये सेवनटीन पॉइंट फाइव है, तो आप देखो वन वन नाइन सेवन बात हो रही थी तो थ्री पॉइंट फाइव और आ जाएगा, one hundred twelve point five, one hundred twenty two point five. Although इतना करने की जरूरत थी नहीं, क्यों? क्योंकि eight percent, nine percent, ten percent तो सोचना ही नहीं, क्योंकि सेवनटीन टाइम्स एट अगर हम गए, सेवनटीन टाइम्स एट ही गए तो वही खुद वन थर्टी प्लस निकल जाता है, ठीक है। तो यहीं से आपको समझना था कि बस एक ही आंसर पॉसिबल है, वो सेवन। इतना जल्दी होगा इस क्वेश्चन में भी आपको पेन रेज नहीं करना था, आपको डायरेक्टली आंसर लगाना था। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग थोड़ा सा कैलकुलेशन को बेहतर करेंगे और स्ट्रक्चर को समझेंगे तो आंसर तुरंत निकलेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कह रहा है कि in how many years rupees two thousand yield rupees six sixty two at compound interest ten percent per annum compounded annually. Question देखो, आंसर लगाओ। वैसे सवाल जैसे पहले किया भाई, सिक्स सिक्सटी टू आपने दे दिया, ये मुझे पता है thirty three point one percent है, यहाँ तो साफ साफ दिख रहा है। क्यों? अगर ये हज़ार होगा तो ये थ्री थर्टी वन होगा, percentage कितना होगा thirty three point one percent, ten percent की बात करें, तीन साइकिल, एनुअल कंपाउंडिंग थ्री ईयर्स। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है what is the compound interest earn on rupees eighty thousand eight forty percent per annum, look in one year compounded quarterly. आगे देखो फोर्टी परसेंट क्वार्टरली कंपाउंडिंग कितना हो गया सर, टेन परसेंट। अब टेन परसेंट के हिसाब से अगर आपने क्वार्टरली कंपाउंडिंग की और आप मुझसे एक साल की बात करोगे, मुझे मालूम है इंटरेस्ट क्या होता है, forty six point four one percent बता चुका हूँ आपको, चार साइकिल तक का टेन परसेंट का पता रखो। अब ये वैल्यू मुझे किसकी निकालनी है, एट्टी थाउजेंड की। अब जरा मेरा कैलकुलेट करने का मन नहीं कर रहा तो मैं करूँगा भी नहीं, मैं ऑप्शन देखूंगा बस, ठीक है। एट इंटू फोर अगर आपने निकाला तो थर्टी टू आएगा, उससे बड़ी वैल्यू होनी चाहिए। जरा ऑप्शन देखना क्या सही है, दूसरा ऑप्शन। पेन उठाना है नहीं उठाना है, क्योंकि forty six point four one percent तो मुझे पहले से मालूम है, और फिर मुझे एटी थाउजेंड साफ साफ दिख रहा है तो फोर इंटू एट बनेगा मिनिमम, तो थर्टी टू की शुरुआत हमारी आंसर मिनिमम थ्री, तो थ्री से तो मेरा आंसर शुरू ही होगा। ऑप्शन को देखने तरह कैसे वो आई दिए। अब ये अगर आदत आप नहीं डालोगे, देखो मैं बार बार ऑप्शन पे इतना एम्फेसाइज क्यों करता हूँ, जब इस तरह के ऑप्शंस आ रहे हैं और अगर आपने ऑप्शन को देखना ही बंद कर दिया, ठीक है, आप क्वेश्चन ऐसे लगा रहे हो जिसमें ऑप्शंस नहीं है, बिना ऑप्शंस के क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हो, तो ये आप ये चीज़ क्या ना, ये आपका स्किल नहीं बनेगा कभी भी। एग्जाम में क्या होगा फिर, जब स्किल जो भी नहीं होता वो काम ही नहीं करता, तो आप इन चार ऑप्शन को तो देखोगे ही नहीं, आप सीधा सीधा लग जाओगे क्वेश्चन लगाने में। जब क्वेश्चन लगेगा तो आंसर मैच कराओगे, कहाँ पर मार्क करोगे। ये आदत अभी से डालो ऑप्शन देखने की, वरना बहुत दिक्कत होगी और बहुत देर भी हो जाएगी। अगर आपने सोचा कि एग्जाम के पंद्रह दिन पहले मैं शुरुआत करूंगा ऑप्शन एलिमिनेशन की प्रैक्टिस करने में, कुछ नहीं होगा एग्जाम में, अभी से शुरू करो, आज से, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। ये कह रहा है कि what is the rate of interest in percentage if simple interest earn on a particular sum for three years is rupees six thousand, तीन साल का छः हज़ार, और कंपाउंड इंटरेस्ट टू ईयर्स का इन्होंने बोल दिया कि यह है आपका फोर वन सिक्स जीरो। आंसर क्या है, एट परसेंट। देखो यही सवाल हम लोग कर चुके हैं थोड़ी देर पहले, बस अंतर क्या था, वहाँ डेटा डिफरेंटली दिया हुआ था, चीज़ यही थी।
कह रहे हैं तीन साल का छः हज़ार है भाई सिंपल इंटरेस्ट, तो एक साल का कितना होगा दो हज़ार। कंपाउंडिंग एनुअली, क्योंकि कंपाउंडिंग के बारे में कुछ बात ही नहीं कर रहे तो एनुअल कंपाउंडिंग होगी। तो एनुअल कंपाउंडिंग के केस में पहले साल का जो इंटरेस्ट होता है सिंपल इंटरेस्ट, वही कंपाउंड इंटरेस्ट भी होता है। तो अगर ये पहले साल का इंटरेस्ट हुआ, टोटल टू ईयर्स का two four one six zero है, तो अगले साल का कितना हो गया टू वन सिक्स जीरो, और इनका जो percentage चेंज है वो क्या है एट परसेंट का है। आंसर क्या हो गया आपका एट परसेंट। इतनी आसानी से देखिए क्वेश्चन ये भी आपका निकल गया। तो देखिए आज के इस lesson में हम लोग यही क्वेश्चंस करके मैं इसको एंड करूंगा, पर मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाह रहा हूं। देखिए कि SI CI में केवल और केवल percentage के स्ट्रक्चर्स का इस्तेमाल होता है। ऑल्दो ये क्वेश्चन बहुत आसान थे, SSC का खैर इस साल का मेंस का आया हुआ क्वेश्चन है, इसलिए मैंने इसको डिस्कस भी किया। आगे हम जो कल क्वेश्चन करने वाले हैं कल के lesson में, वो थोड़े अच्छे क्वेश्चंस भी होंगे। वहाँ भी मैं आपको दिखाऊंगा कि बेसिक percentage स्ट्रक्चर्स की clear understanding plus pattern understanding कि भाई किस तरह की percentages ज़्यादा फ्रीक्वेंट हैं एग्जाम में, जो आते हैं हर एग्जाम में, not only in SSC but in CAT और अदर मैनेजमेंट एग्जाम में जो पूछे गए हैं क्वेश्चंस। तो कौन सा percentage स्ट्रक्चर percentage बहुत कॉमन है as a rate of interest, उनके बारे में थोड़ा पहले से जानकारी रखना। जैसे SSC की पर्सपेक्टिव से मैंने आपको बताया टेन परसेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, पर आप केवल टेन ही ध्यान मत रखो, ट्वेंटी भी रखो, फाइव परसेंट भी रखो। मैंने तीनों आपको बताया और सवाल मिला मुझे पाँच वाला भी इसमें था। यही चीज़ें रिपीट होती रहती हैं। तो जब इन percentage स्ट्रक्चर्स की क्लैरिटी आपको है, आपको कुछ स्टैंडर्ड रिजल्ट पहले से मालूम है, आपको पता है कोई फार्मूला नहीं याद रखना, मैं आपको अभी भी बोल रहा हूँ कोई फार्मूला याद नहीं रखना, आपसे सारे क्वेश्चंस निकलेंगे SI CI के। कल के क्वेश्चंस में मैं आपको दिखाऊंगा जहाँ थोड़े, अ, क्वेश्चंस होंगे जो इन क्वेश्चन से तो थोड़ा अच्छे ही होंगे, उनको भी करके देखेंगे कि कैसे क्वेश्चंस हैं, कैसे होंगे वो, आपको कोई तकलीफ लेने की ज़रूरत नहीं है। एक, अ, क्वेश्चन हमारे सामने जो कह रहा है a sum of money becomes seven by six of itself in three years at a certain rate of simple interest. तो बताना है कि rate of interest per annum क्या होगा। सवाल देखिए यहाँ पर है कि आपका रिएक्शन इस क्वेश्चन में फास्ट होना चाहिए। ये क्वेश्चन बहुत छोटे हैं, ठीक है। तो जब आप सिंपलेस्ट केसेस को फास्ट कर पाते हो ना, तभी आप कॉम्प्लेक्स केसेस को भी फास्ट कर पाओगे। कॉम्प्लेक्स जब केसेस होते हैं, थोड़ा बड़ा सा सवाल होता है, वो क्या होता है, सिंपल स्टेटमेंट्स को कंबाइन करके कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस बनते हैं। तो अगर आपका रिएक्शन सिंपल, कई लोग इस क्वेश्चन को देखते हैं कहते हैं ये कौन सा सवाल है भाई, ये तो हम कर ही लेंगे। सवाल ये नहीं कि आप कर लोगे, सवाल ये है कि क्या मेंटली आप इस क्वेश्चन को देख कर रिएक्ट कर पाओगे। अगर नहीं कर पाओगे तो आपको सुधार की ज़रूरत है, ठीक है। तो मैं ज़रा इसको करके दिखाता हूँ कि कैसे आपको इसको जल्दी करना था। कह रहा है कि एक सम ऑफ मनी है जो सेवन बाई सिक्स हो जाती है अपने खुद का थ्री इयर्स में, at certain rate of simple interest. तो आपको बताना है कि rate of interest per annum क्या होगा। अब जरा ध्यान से देखना कि कोई भी नंबर अगर seven by six of itself हो जाती है, इसका नंबर आप ऐसे सोचते हो कि अगर कोई नंबर सिक्स है तो वो इसका सेवन बाई सिक्स टाइम्स हो जाएगी, यानी सेवन हो जाएगा तीन साल में। तो टाइम पीरियड थ्री ईयर्स हुआ और ये वैल्यू क्या हुई वन।
तो अगर आप इसको देखोगे तो ये क्या है कि change of one over six in three years, ये कहानी तीन साल की है सर। अगर आप सिंपल इंटरेस्ट निकालना चाहते हो तो फिर मुझे एक साल की कहानी चाहिए। एक साल की कहानी आपकी हो जाएगी वन बाई एटीन। इसको अगर आप percentage में कन्वर्ट करना चाहोगे तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे, हंड्रेड बाई एटीन हो जाएगा। हंड्रेड बाई एटीन को आप फिफ्टी बाई नाइन भी लिख सकते हो। फिफ्टी बाई नाइन आपका हो जाएगा नाइन फिफ्जा फोर्टी फाइव, फाइव रिमाइंडर, और ये हो गया five, five by nine percentage. ये हो गया। आप यहाँ से भी आंसर डायरेक्ट निकाल सकते थे कि तीन साल का अगर वन बाई सिक्स है तो वन बाई सिक्स आपका लगभग sixteen point six six percent हुआ। इसमें कोई भी आंसर ऐसा नहीं है जो देगा पहले के अलावा। भाई इसको मल्टीप्लाई का अगर हमने किया, ठीक है, सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट दिया हुआ है, हम इसको थ्री से अगर डिवाइड करने जा रहे हैं तो हमें फाइव पॉइंट समथिंग percentage मिलेगा, जो कि केवल पहला ऑप्शन दे सकता है और कोई भी ऑप्शन नहीं दे सकता, इसलिए इसके अलावा कुछ करेक्ट नहीं, करेक्ट नहीं हो सकता है। आप सिंपल सिंपल क्वेश्चंस में अपने रिएक्शंस को बेहतर बनाइए, आपके लिए चीज़ें बहुत आसान हो जाएंगी। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है कि the difference between the simple interest received from two different sources on rupees fifteen hundred for three years is rupees thirteen point five zero. आपको बताना है कि difference between their rate of interest is. ये क्वेश्चन आपको देखते हुए मार्क करना है ज़ीरो पॉइंट थ्री परसेंट। डरिएगा मत, मैंने कैसे मार्क किया मैं पूरा समझाऊंगा आपको। तो देखिए, पहली चीज़ तो हमें समझने की ज़रूरत है कि भाई जो डिफरेंस है कह रहा है सिंपल इंटरेस्ट का from two different sources on rupees fifteen hundred. तो फिफ्टीन हंड्रेड जो अमाउंट है, जो प्रिंसिपल है, दोनों के लिए सेम है, इंटरेस्ट का डिफरेंस दे रखा है। तो जो ये इंटरेस्ट का डिफरेंस है थर्टीन पॉइंट फाइव ज़ीरो आपको जो दिया हुआ है सर, ये अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको मिलेगा कि ये पॉइंट नाइन percentage है इस प्रिंसिपल का। थर्टीन पॉइंट फाइव ज़ीरो को ज़रा ध्यान से देखना, वन परसेंट फिफ्टीन हंड्रेड का क्या होता है फिफ्टीन, और ये फिफ्टीन से भी कम है, कितना पॉइंट वन परसेंट, वन पॉइंट फाइव कम है ना, वन पॉइंट फाइव इसका पॉइंट वन परसेंट होगा, यानी ये पॉइंट नाइन परसेंट। आप ऐसे भी देख सकते थे कि फिफ्टीन टाइम्स नाइन जो है वन थर्टी फाइव होता है, वहाँ से भी निकल आएगा कि ये पॉइंट नाइन परसेंट होगा। अब देखिए सिंपल इंटरेस्ट का जो डिफरेंस है percentage टर्म्स में, वो मैंने निकाल लिया कि ज़ीरो पॉइंट नाइन परसेंट है। ये जानते हैं क्या है, ये रेट का डिफरेंस है थ्री इयर्स का। मुझे वन ईयर का डिफरेंस चाहिए, थ्री से डिवाइड करना पड़ेगा, ज़ीरो पॉइंट थ्री परसेंट मिलेगा। मैं फिर से समझाता हूँ आपको। अगर ये पंद्रह सौ का अमाउंट आपने लिया सर, और आपने कहा कि एक का रेट percentage है आर वन परसेंट और दूसरे का रेट percentage है आर टू percentage, तो पहले साल का जो डिफरेंस होगा वो percentage के टर्म में क्या लिखोगे आप, R one minus R two percentage. और अगर मैं यही तीन साल की बात करूंगा तो ये थ्री टाइम्स हो जाएगा R one minus R two percentage. तो वही तो बोल रहा हूँ मैं, इसको percentage में निकाल के थ्री से डिवाइड कर देते हैं, आंसर आ जाएगा आसानी से। तो ज़्यादा कुछ वेरिएबल लेके नहीं चलना है, आसानी से ओरली आंसर मार्क कर पाओगे अगर आपके percentage स्ट्रक्चर्स क्लियर है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है a sum of rupees sixteen hundred gives a simple interest of rupees two hundred fifty two in two years three months. तो आपको बताना है कि rate of interest per annum क्या होगा। बहुत ही आसान सा सवाल है, आंसर इसका होगा सेवन परसेंट। कैसे लगाना है ये आपको समझाता हूँ। देखिए सिक्सटीन हंड्रेड दिया हुआ है, ये दिया हुआ है प्रिंसिपल अमाउंट और ये आपका दिया हुआ है वैल्यू इंटरेस्ट की। तो पहला काम तो हम ये कर सकते हैं कि क्यों ना इस इंटरेस्ट को हम निकाल लें कि भाई एक साल का इंटरेस्ट कितना है। वो कैसे निकलेगा? आप कहोगे कि टू हंड्रेड फिफ्टी टू रुपीज़ जो इंटरेस्ट है ना, ये टू इयर्स थ्री मंथ्स का है। टू इयर्स थ्री मंथ्स को ईयर में आप टू पॉइंट टू फाइव ईयर्स लिख सकते हो। कैसे लिखा भैया मैंने? थ्री मंथ्स होता है वन क्वार्टर, खंबे वाला क्वार्टर नहीं, एक साल का एक क्वार्टर, तीन महीना वन फोर्थ। वन फोर्थ को ईयर के टर्म में पॉइंट टू फाइव ईयर्स बोलते हैं, इसलिए मैंने इसको टू पॉइंट टू फाइव लिखा। अब फिर आप इसको डिवाइड करो, देखो जरा हंड्रेड टाइम्स कितना होगा, दो सौ पच्चीस। तो हंड्रेड टाइम्स आपका दो सौ पच्चीस तक ही हम पहुंच पा रहे हैं, लेकिन हमें तो और आगे जाना है। कितना आगे जाना है? आप कहोगे मुझे सत्ताईस और चाहिए। इस वैल्यू का फोर टाइम्स नाइन देता है, सत्ताईस चाहिए तो आपको कितना टाइम्स जाना पड़ेगा, ट्वेल्व टाइम्स। यानी ये हो गया टोटल वैल्यू जो आ गई हंड्रेड एंड ट्वेल्व आ गई डिवाइड करने के बाद। अब आपको अगर सिंपल इंटरेस्ट का रेट निकालना है सर, तो आपको यही निकालना है कि हंड्रेड एंड ट्वेल्व इस सिक्सटीन हंड्रेड का कितना percentage है। साफ साफ दिख रहा है कि सेवन percentage है और ये इसका आंसर हो गया। डिवीजन के टाइम पे आप ये भी कर सकते थे कि nine two point two five को आप नाइन बाई फोर भी लिख सकते थे अगर आप चाहते तो, ऐसे भी हो जाता। या एक तरीका और भी था कि आप सिंपली इसको ही percentage के टर्म में कन्वर्ट करके फिर टू पॉइंट टू फाइव से डिवाइड करते। जो भी करना है करो, आंसर ओरली ही निकलना चाहिए। ऐसी कैलकुलेशंस की आदत होनी चाहिए कि आप मेंटली इसको कैलकुलेट कर पाओ। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है कि देखिए, कह रहा है a sum of rupees fifteen fifty was lent partly at five percent and partly at eight percent simple interest. The total interest received after three years is rupees three hundred. तो बताना है ratio of money lent at five percent to that of eight percent, ये क्या होगा। देखिए आपको कितना भी टाइम लगे, मेरे को इतना ही टाइम लगता है इसको आंसर मार्क करने में। तो पहले तो मैं आपको बताऊंगा लंबा वाला तरीका, फिर आपको बताऊंगा मैं छोटा वाला तरीका, ठीक है। ज़रा देखते हैं। तो दो तरीके बताता हूँ, लंबे वाले पहले और फिर छोटा वाला तरीका बताता हूँ। देखिए पहली चीज़ तो आपको ये समझने की ज़रूरत है कि इस क्वेश्चन में आप एलिगेशन लगा सकते हो। एलिगेशन ऑल्दो मैंने पढ़ाया नहीं, बट मुझे पता है आपको बेसिक एलिगेशन पता होगा। तो एलिगेशन कैसे लगा सकते हैं, दो तरीके से एलिगेशन लग सकता है। सीधे रेट्स पे लगा सकते हैं एलिगेशन। देखो फाइव यहाँ लिखो, एट यहाँ लिखो। अब ये निकालो कि ये इसका रेट क्या है। ये थ्री हंड्रेड है तीन साल का, एक साल का कितना हो गया आपका हंड्रेड। सो अब मुझे क्या करना है, ये वैल्यू जो दिख रही है ना हंड्रेड का निकालना है कि percentage क्या होगा with respect to one five five zero. आप कहोगे इसको डिवाइड कर सकते हैं। इसको डिवाइड करने पे मुझे जो वैल्यू मिलने वाली है हंड्रेड का वन फिफ्टी फाइव पे रेशियो निकाल रहा हूँ। अब फाइव से डिवाइड करूँगा तो ये टू बाई थर्टी वन आ जाएगा। percentage निकालने जाऊँगा तो ये two hundred by thirty one percentage आ जाएगा। मैं आगे डिवाइड नहीं कर रहा हूँ, तो मैं इसको two hundred by thirty one percentage यहाँ ऐसे ही लिखता हूँ एज इट इज़. अब देखिए डिनोमिनेटर में जब भी फ्रैक्शन है उसको हटाना है तो आप क्या करो, एलसीएम से मल्टीप्लाई करते हैं सबके डिनोमिनेटर के। यहाँ एलसीएम में सबके एक एक नंबर दिया हुआ था सबके डिनोमिनेटर में, यही थर्टी वन आ रहा था, तो मैंने कहा थर्टी वन से सीधा सबको जाके मल्टीप्लाई कर देता हूँ। थर्टी वन टाइम्स फाइव आपका कितना हो गया वन फिफ्टी फाइव, और यहाँ पर गए थर्टी वन टाइम्स एट निकालने की कोशिश कर रहा हूँ मैं, तो थर्टी वन टाइम्स आप एट निकालोगे तो कितनी पर्टिकुलर वैल्यू आपकी आएगी आप जरा बताइए। तो थर्टी वन टाइम्स एट निकालो आप, तो आपका हो गया टू हंड्रेड फोर्टी एट, ठीक है, थर्टी वन टाइम्स एट पर आपका टू फोर्टी एट हो गया। यहाँ से सब्ट्रैक्ट करके जरा देखना तो यहाँ फोर्टी एट आ गया और यहाँ आपका फोर्टी फाइव आ गया, इसका रेशियो क्या आ गया सिक्सटीन रेशियो फिफ्टीन। लंबा वाला तरीका। दूसरा लंबा वाला तरीका एक और हो सकता है कि आप सीधे इंटरेस्ट निकाल लो, भाई तीन साल का इंटरेस्ट तीन सौ है तो मिडिल वैल्यू कितनी होगी हंड्रेड, एक साल का इंटरेस्ट। फिर आप फाइव परसेंट निकाल लो वन फिफ्टी फाइव पे, ठीक है, कि अगर टोटल फाइव परसेंट पे इन्वेस्ट किया होता तो कितना इंटरेस्ट मिलता आपको, होगा टेन परसेंट वन फिफ्टी फाइव है, half of it will be seventy seven point five, ठीक है, ये आपने यहाँ लिख दिया। इसके बाद आपके आपने एट परसेंट निकाला इसी पर्टिकुलर वैल्यू का। अब एट परसेंट आप निकालोगे तो आप कहोगे कि भाई टेन परसेंट मेरा कितना आ रहा है वन फिफ्टी फाइव, इसको मुझे जीरो पॉइंट एट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। ये वैल्यू आपको देगा एक सौ बीस प्लस आपका मिल जाएगा चार, एक सौ चौबीस, यहाँ लिख दो, ठीक है। अब जरा डिफरेंस निकालना तो ये वैल्यू कितनी आ गई चौबीस, ये वैल्यू आपकी कितनी आ गई डिफरेंस देखिए ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव, फिर से आपका वही आ गया फोर्टी एट रेशियो फिफ्टीन और आप फोर्टी फाइव यानी सिक्सटीन रेशियो फिफ्टीन। ये दो तरीके हुए, लेकिन मैं इन तरीकों से सेटिस्फाइड हूँ नहीं, ठीक है, मेरे को पसंद नहीं है ऐसे तरीके। अब जरा ध्यान से देखना मैं क्या सोचता हूँ, कैसे सोचता हूँ। आपको अगर याद हो मैं आपको एक चीज़ समझा चुका हूँ, वो चीज़ ये थी कि भाई जब भी हम बात करते हैं मिक्सिंग की, किन्हीं भी दो कंपोनेंट को हम आपस में मिक्स कर रहे हैं, तो ये केस क्या होता है, एवरेज का केस होता है। अब यहाँ पर देखिए फाइव परसेंट आपने दिया, यहाँ पर आपने मुझे एट परसेंट दिया, और इधर ध्यान से देखना कि इसकी मिडिल वैल्यू कितनी होगी सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट, लेकिन मुझे पता है मिडिल वैल्यू तभी एवरेज हो सकती है जब इनका रेशियो वन रेशियो वन हो। मैंने कहा ठीक है वन रेशियो वन नहीं, लेकिन देखते हैं क्या। आप कहोगे एक साल का इंटरेस्ट हंड्रेड है तो हंड्रेड बाई वन फिफ्टी फाइव, अभी थोड़ी देर पहले हम लोग कैलकुलेट कर रहे थे वो आया था two hundred by thirty one percent. अब जरा एक चीज़ बहुत ध्यान से देखो कि अगर मैं बात कर रहा हूँ two hundred by thirty one percent की, तो सिंपल सी स्टोरी क्या है कि ये अल्टीमेट वैल्यू अगर मैं इसको लिखना चाहूँ तो मुझे ये देगा हंड्रेड बाई फिफ्टीन पॉइंट फाइव। मुझे पता है जब हंड्रेड बाई फिफ्टीन होता है ना तो वो सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट आता है। ये हंड्रेड बाई फिफ्टीन पॉइंट फाइव है, डिनोमिनेटर थोड़ा सा बढ़ेगा तो percentage थोड़ा कम होगा, तो सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट तो तब होता जब ये हंड्रेड बाई फिफ्टीन होता, यानी और इसके करीब है। तो ऑलमोस्ट मुझे दिख रहा है कि मेरा जो एवरेज वैल्यू percentage की आ रही है, percentage रिटर्न जो है वो सिक्स पॉइंट फाइव के बहुत करीब है, very close to six point five percent, almost middle. Almost middle का मतलब मेरा ratio almost one ratio one होना चाहिए, जो कि केवल डी ऑप्शन है। इसको आप वन रेशियो वन ऑलमोस्ट तो नहीं बोलोगे, ये तो कतई नहीं बोलने वाले, ये बोलोगे क्या? बिल्कुल भी नहीं।
D option almost one ratio one मुझे दिख रहा है, इसलिए सिर्फ डी ऑप्शन सही हो सकता है। थोड़ा सा logic का इस तरह से इस्तेमाल करोगे तो विजुअली क्वेश्चन को मार्क कर पाओगे बिना किसी कैलकुलेशन के। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए क्या कह रहा है कि simple interest on a certain sum at a certain annual rate of interest is sixteen by twenty five of the sum. If the number representing the rate percent and time in years be equal then rate percent is eight percent. देखिए कितना आसान सवाल है। सिक्सटीन बाई ट्वेंटी फाइव जब बात कर रहा है कि ये आपका जो है सर्टेन सम पे जो सिंपल इंटरेस्ट है वो इतना आया। वन बाई ट्वेंटी फाइव आपको पता है फोर परसेंट होता है, percentage to fraction conversion, percentage के लेक्चर में इसके बारे में बात कर चुका हूँ मैं। One by twenty five four percent है तो सिक्सटीन इंटू फोर परसेंट कितना हो गया, सिक्सटी फोर परसेंट सर। आप अब कह रहे हो कि सिक्सटी फोर परसेंट का टोटल इंटरेस्ट मिल रहा है और आपने ये भी बता दिया कि जो रेट परसेंट है और जो टाइम है वो बराबर है। आप मुझे बताइए सिंपल इंटरेस्ट के केस में होता क्या है? अगर आपने कहा कि टाइम आपका टी टी ईयर्स है और रेट आपका आर है तो आर इंटू टी परसेंट क्या हो जाता है, टोटल इंटरेस्ट हो जाता है। सिंपल सी कहानी है, पाँच साल आपने बोला और छः परसेंट का इंटरेस्ट बोल दिया per year, six into five thirty percent, क्योंकि हर साल इंटरेस्ट क्या होगा, six percent of principal, six percent of principal, thirty percent हो गया। तो आप ही बताओ सिक्सटी फोर परसेंट टोटल चाहिए और आप कह रहे हो टाइम और रेट बराबर है तो एक ही तो पॉसिबिलिटी बने जब एट इंटू एट परसेंट करें हम, यानी एट ही हमारा ईयर हो, एट ही हमारा टाइम हो, तभी आंसर होगा। आंसर दिख गया एट परसेंट। इतना आसान सवाल है, इसमें कोई फार्मूला वार्मूला अगर रटा हो ना तो भूल जाना आज, बोझ हल, हल्का हो जाएगा दिमाग का और आप और हेल्दी महसूस करोगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है कि with the given rate of simple interest the ratio of principal and the amount for a certain period of time is four ratio five. फिर कह रहा है after three years with the same rate of interest the ratio of principal and the amount becomes five ratio seven. तो बताना है रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट इसका हो गया फाइव परसेंट। अब समझाता हूँ कैसे, बहुत ही आसान क्वेश्चन था। देखो ये क्या करेंगे भाई, कुछ टाइम पीरियड है, पता नहीं कितना टाइम पीरियड है, और ये करें इतनी देर में ये फोर फाइव हो जाता है, टाइम पीरियड टी है। आप कहोगे फोर फाइव हो रहा है, इसका मतलब मुझे दिख रहा है कि पच्चीस परसेंट का इंटरेस्ट है टोटल, कितने साल का है नहीं मालूम। फिर आप करो कि अगले केस में कह रहे हैं तीन साल और आगे निकल जाओ, मतलब यहाँ से तीन साल और आगे निकल जाओ अगर, तो ये जो रेशियो है फाइव रेशियो सेवन हो जाता है इस प्रिंसिपल का अमाउंट से। आप कहोगे ये वैल्यू क्या है, चेंज ऑफ टू ओवर फाइव, यानी ये वैल्यू टोटल क्या है फोर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट है जिसमें इतना मुझे मालूम है कितना होगा ट्वेंटी फाइव परसेंट। सिंपल इंटरेस्ट की बात हो रही है, सेम टाइम पीरियड तो सेम percentage इंटरेस्ट, तो ये वैल्यू कितनी हो गई आपकी पंद्रह परसेंट, टोटल चालीस परसेंट है सर, इतना आपका पंद्रह परसेंट है, इतना आपका पच्चीस परसेंट है, तो ये आपका फिफ्टीन परसेंट हुआ। तो तीन साल में अगर फिफ्टीन परसेंट है तो एनुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना होगा सर, फाइव परसेंट। दिख रहा है, हो गया आंसर, कोई तकलीफ है होनी नहीं चाहिए। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। सबको उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा है। देखिए percentage के टर्म में सोचने से थोड़ी ज़्यादा आज़ादी मिलती है दिमाग को, आप चीज़ों को मेंटली और क्विकली कैलकुलेट कर पाते हो। मैंने आपको बोला था फ्रैक्शंस में ऑटोमेटिक रिएक्शन लाई है, इसीलिए बोल रहा था ना फोर से फाइव हुआ तो twenty five percent, one over four, five से सेवन हुआ तो फोर्टी परसेंट चेंज। इन दोनों में टाइम डिफरेंस कितना है, तीन साल का, तो उसका मतलब वो एडिशनल जो पंद्रह परसेंट आ रहा है, फिफ्टीन परसेंट इंटरेस्ट, वो क्या होगा, वो तीन साल में आ रहा होगा। तीन साल का पंद्रह परसेंट तो एक साल का पाँच परसेंट हो गया ना, कितना टाइम लगेगा? बिल्कुल नहीं, ऐसे ही मार्क करोगे आप, ओरली पढ़ना और मार्क करना। आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं, क्या कह रहा है कि what equal instalment of annual payment will discharge a debt which is due is rupees 848 at the end of 4 years at 4% per annum simple interest. Question installment का जैसे ही होता है आपके हाथ पैर फूलने लगते हैं, दिल दहल उठता है, भय लगता है, डर लगता है। पर देखिए ये कब होता है ना, जब आपको समझ ही नहीं होती कि इंस्टॉलमेंट होता क्या है। अगर आपको इंस्टॉलमेंट की समझ, समझ है तो इस क्वेश्चन में कुछ भी कैलकुलेट नहीं करना है, आपको सीधे आंसर लगाना है कि इसका आंसर सिर्फ हो सकता है 200। समझाता हूँ कैसे। पहले आपको इंस्टॉलमेंट की एक समझ देता हूँ। मान लेते हैं कि आप ना कार खरीदने गए, डरिए मत, आप सोच रहे हो कार अभी जॉब लगी नहीं हो, कार की बात कर रहे हैं, लगेगी, मेहनत करोगे, सही से सीखोगे तो बिल्कुल जॉब लगेगी, तो कार भी खरीदोगे किसी ना किसी दिन। तो जब आप कार खरीदने जाओगे ना तो थोड़ा इंस्टॉलमेंट का ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है, वरना आपके साथ बहुत बड़ा धोखा हो सकता है। अब देखिए आपसे एक सवाल मेरा है छोटा सा, ये कह रहे हैं एट फोर्टी एट रुपीज़ ड्यू है at the end of four years, मतलब टोटल अमाउंट जो ड्यू है आपका चार साल के अंत में वो एट हंड्रेड फोर्टी एट है। अब आप जब कार लेने गए तो इसको थोड़ा देर के लिए ऐसे मान लो कि eight lakh forty eight thousand, आठ सौ अड़तालीस रुपये में तो खिलौने वाली कार मिलती है, लाख लगा लो, एट फोर्टी एट थाउजेंड अच्छा लगेगा, ठीक है। तो गए आप, अब उसने कहा देखो चार साल के एंड में आपका एट फोर्टी एट ड्यू है, सर एक काम करिए ना, आप चार इंस्टॉलमेंट में इसको पे कर दीजिए, हर साल एक एक इंस्टॉलमेंट दे देना, eight four eight divided by four, तो आपको वो कहेगा टू हंड्रेड ट्वेल्व पर ईयर आप, आप दे देना। अब जब इंस्टॉलमेंट का ज्ञान ही नहीं है, मैथ तो आपने पढ़ लिया, इंस्टॉलमेंट समझ ही नहीं पाए, तो वो जो भी डीलर है वो आपको उल्लू बना रहा है। कैसे? लॉजिकली सोचोगे समझ में आ जाएगा। अरे भाई इंस्टॉलमेंट अब क्यों देते हैं? इंस्टॉलमेंट हम इसलिए देते हैं ताकि जो टोटल ड्यू अमाउंट है जो बिना इंस्टॉलमेंट दिए हुए होता वो कम हो सके। मैं थोड़ा थोड़ा अमाउंट देता रहूँगा तो मेरा प्रिंसिपल कम होता रहेगा, इस तरह की कहानी होती है ना कुछ। तो इससे होता क्या है अल्टीमेटली कि मुझे जो टोटल ड्यू चार साल के अंत में पे करना होता, मुझे अब उससे कम पे करना पड़ेगा इन टोटल, तभी इंस्टॉलमेंट देंगे ना, वरना क्यों देंगे भाई। टोटल ड्यू अमाउंट अगर चार साल के अंत में होने वाला है एट फोर्टी एट, आप करो चार से डिवाइड करके मुझे हर साल के अंत में दे दोगे, तो आप क्या कहना, बेवकूफ़ समझाए क्या मैं बेवकूफ़ हूँ? ठीक है कि मैं अगर पूरा पे ही करना है मुझे तो मैं चार साल के अंत में दूँगा ना तुमको, बीच में मैं थोड़ा मस्ती कर लूँगा, पार्टी वार्टी हो जाएँगी, ऐसे थोड़ा ना पेमेंट करूँगा मैं। इंस्टॉलमेंट तो मैं इसलिए दे रहा हूँ ना अपनी मस्ती काट के, ताकि मेरा टोटल ड्यू अमाउंट कम हो ना, जो चार साल के अंत में होता बिना इंस्टॉलमेंट दिए हुए। तो यहाँ से डिवाइडेड बाई फोर करने पे अगर ये वैल्यू दो सौ बारह आ रही है, तो जब आप इंस्टॉलमेंट्स पे करोगे एनुअल तो वैल्यू टू हंड्रेड ट्वेल्व से कम होगी, तभी तो इंस्टॉलमेंट का मतलब है, वरना क्या ही मतलब है।
उम्मीद करता हूं कि आज इस lesson को देखने के बाद आप थोड़ा सा समझदार महसूस करोगे और गुस्सा भी आएगी कि आज तक आपको कोई इंस्टॉलमेंट का एक्चुअल मतलब तो समझा ही नहीं पाया। मैं कोशिश कर रहा हूं कि समझा दूं। ये क्वेश्चन तो भैया ऐसे हो गया, ठीक है। अब मैं आता हूं दूसरी बात पे। दूसरी बात पे यह है कि अगर एक्चुअल कैलकुलेशन करनी होगी तो कैसे करोगे। ये एक logic आप समझ गए कि जो टोटल ड्यू अमाउंट होगा चार साल के अंत में या किसी भी कैलकुलेशन में जो टोटल ड्यू अमाउंट बनेगा बिना कुछ पेमेंट बीच में किए हुए, उसको divided by number of instalment करेंगे तो जो वैल्यू आएगी, अगर मैं एनुअल इंस्टॉलमेंट या कोई भी इंस्टॉलमेंट मैकेनिज्म में जाऊंगा तो मुझे वो वैल्यू उससे कम देनी पड़ेगी, तभी इंस्टॉलमेंट का मतलब है, वरना क्या ही मतलब है इंस्टॉलमेंट का, फिर तो इकट्ठे पे करेंगे हम, है ना। ये समझ में आया तो ये सवाल हो गया, ठीक है। यानी इंस्टॉलमेंट में ज़्यादा कुछ नहीं आता, अगर बेसिक समझदारी भी है तो ये सवाल निकल गया आपसे। एनीवेज अब मैं कैलकुलेशन पे वापस आता हूँ। देखिए ध्यान से, इसमें एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है हमेशा जब भी आप इंस्टॉलमेंट को कैलकुलेट करोगे। मैं अभी आपको बहुत डिटेल में नहीं समझा पाऊंगा टाइम लिमिटेशन की वजह से, बट मैं आपको ऐसा समझा दूंगा कि आपसे कोई सवाल नहीं रुकेगा। देखिए यहाँ पर 848 क्या है, total amount due at the end of four years, तो ये आप उठा के यहाँ लिख दो 848। तो ये टोटल अमाउंट ड्यू है at the end of four years. अब देखिए आपने अगर चार इंस्टॉलमेंट्स पे किए होंगे तो चार इंस्टॉलमेंट आपने कैसे पे किए होंगे वो मैं समझाता हूँ। पहला इंस्टॉलमेंट आपने दिया होगा बिल्कुल अभी, ठीक है, सॉरी आखिरी इंस्टॉलमेंट आपने दिया होगा बिल्कुल अभी, तुरंत दिया होगा, ठीक है। एक इंस्टॉलमेंट आपने दिया होगा इसके एक साल पहले, एक इंस्टॉलमेंट आप दिया होगा इसके एक साल पहले, एक इंस्टॉलमेंट आप दिया होगा इसके एक साल पहले, ये चार इंस्टॉलमेंट लिख दिया। लेकिन मैंने अभी आपको समझाया कि अगर आपने ऐसे किया four x is equal to eight forty eight तो गए आप, दो सौ बारह देगा आप, फिर से आप अपने आप से ही सवाल पूछना भाई क्यों इंस्टॉलमेंट में पे कर रहे हैं, इकट्ठा ना पे कर दें, ये गलत है। अब देखिए एक चीज़ आपको समझना है कि जो वैल्यू होती है मनी की, ठीक है, वो आपको इंस्टॉलमेंट के केस में एक प्रेजेंट वैल्यू का कॉन्सेप्ट होता है कि भाई अगर आज सौ रुपये मेरे पास हैं, समझ रहे हो आप, अगर आज की डेट में मेरे पास सौ रुपये हैं और ये सौ रुपये मैं उठा के आपको दे देता हूँ आज एज ए लोन, आप मुझे वापस जब करोगे ये अमाउंट कभी भी तो आप सौ रुपये वापस नहीं करोगे, दोस्ती वारी वाला खेल नहीं है। कुछ इंटरेस्ट लगाऊंगा दस परसेंट का, तो एक साल बाद आपने मुझे कितना दिया, एक सौ दस रुपये। इसका मतलब क्या हुआ कि सौ रुपये का जो अमाउंट था उस लोन को कवर करने के लिए एक साल बाद आपको एक सौ दस रुपये देने पड़ गए मुझे। इसका क्या मतलब हुआ कि जो वैल्यू ऑफ मनी है वो सौ रुपये जो आज एक लोन का अमाउंट था, अगर आपने आज तुरंत लेके तुरंत वापस किया होता तो सौ में ही काम बन गया होता। एक साल बाद करने गए तो मैंने दस रुपये एक्स्ट्रा लिया, यानी उसी लोन को ओवर करने के लिए आपको एक सौ दस रुपये पे करने पड़े। यानी मनी की जो वैल्यू है वो टाइम के हिसाब से बदल गई। और मैं ये आपको सिंप्लीफाई करके समझा रहा हूँ। आप अभी सोच रहे होगे कि सौ रुपये अब सौ रुपये ही रहेगा, वो एक सौ दस रुपये कैसे हो जाएगा। मैं आपको ये समझा रहा हूँ, वैल्यू की बात कर रहा हूँ कि इंटरेस्ट को पे करने के लिए अगर आपको आज का सौ रुपया कल एक सौ दस रुपये आपको पे करना पड़ रहा है, तो हुआ क्या इससे, एक लोन लिया था आपने, मेरी उधारी चुका दी, लोन खत्म कर दिया आपने मेरा जो लिया था, तो लेकिन उसके लिए आपको ज़्यादा पैसे देने पड़े एक सौ दस, यानी सौ रुपया जो आपने मुझसे लिया उसको एक सौ दस रुपये दे के आपने बैलेंस किया। इसका मतलब यहाँ का सौ रुपया और यहाँ का एक सौ दस रुपये इक्विवेलेंट है। मैं उसी चीज़ को यहाँ यूज़ करने जा रहा हूँ कि अगर आपने यहाँ पर लिखा कि ये टोटल अमाउंट ड्यू है at the end of four years, ये अमाउंट तो आपने अभी अभी पे किया, एक्स ही रहेगा, लेकिन ये अमाउंट एक साल पहले पे किया है। तो जब मैं ये इक्वेशन लिखने की कोशिश कर रहा हूँ उस टाइम पे, इस टाइम से एक साल बीत चुका है। अगर ये एक साल बीत चुका है सर, तो इस पर भी इंटरेस्ट लगा के इसकी वैल्यू लिखो, ये एक्स नहीं रह गया आप, ये वैल्यू आपकी हो गई फोर परसेंट इंटरेस्ट के साथ एक साल बाद one point zero four x. Similarly ये जो वैल्यू आपकी एक्स है वो एक्स नहीं रह गई आपका, ये हो गया one point zero eight x, simple interest की बात हो रही है ना। तो ये वैल्यू जब आपने पे किया और जब मैं ये इक्वेशन लिख रहा हूँ तो अब तक दो साल बीत चुके हैं, ये पहला इंस्टॉलमेंट था, ये दूसरा था, ये तीसरा था और चौथा था। तो वन पॉइंट जीरो एट इस पर भी लगाया मैंने एट परसेंट, यहाँ पर एक्स है, यहाँ पर मुझे लगाना पड़ेगा, सिंपल सी बात है भैया one point one two x, ठीक है। और यहाँ से जब आप एक्स की वैल्यू कैलकुलेट करोगे तो आपको सही वैल्यू मिलेगी, ठीक है। अब देखिए हमेशा ध्यान रखना कि जब भी आप इस लोन को ख़त्म करना चाहते हो, जिस भी टाइम पे कर रहे हो, आप शुरुआत में कर रहे हो या अभी कर रहे हो या बीच में कहीं कर रहे हो, आपको सारी जो वैल्यू है मनी की, चाहे वो इंस्टॉलमेंट पेड है या फिर आपका ड्यू ड्यू अमाउंट है, उस टाइम पे लिखना पड़ेगा। और अगर आप लिखोगे तो आपको आंसर मिलेगा, ठीक है। अब देखिए इस वैल्यू को लिखने के बहुत सारे तरीके हैं, जैसे मैंने x one point zero four x लिखा, one point zero eight x लिखा, यहाँ one point one two x लिखा, इसको कई तरीके से आप लिख सकते हो। आप ऐसा कर सकते थे कि आप कहते भाई ये इंस्टॉलमेंट पहला लास्ट वाला इंस्टॉलमेंट मैंने सौ मान लिया, जो इंस्टॉलमेंट आप पे कर रहे हो, मतलब हर एक इंस्टॉलमेंट जो इक्वल इंस्टॉलमेंट है वो सौ माना आपने, तो यहाँ पर ये वैल्यू कितनी हो जाएगी एक सौ चार, चार परसेंट ज़्यादा, ये एक सौ आठ, ये वैल्यू कितनी हो गई एक सौ बारह, ठीक है। अब जरा आप इसको सम करिए और देखिए कितना आ रहा है, आपको हो गई ये वैल्यू आ रही है four hundred twenty four corresponding to four this. आपको सौ के करस्पॉन्डिंग वैल्यू निकालनी है तो आप निकाल लो, ये वैल्यू आ गई दो सौ, ठीक है। तो आपको ये समझना है कि देखिए यहाँ पर जो अमाउंट दिया था वो एट फोर्टी एट ड्यू था चार साल के अंत में, यानी आपको final due amount at the end of four year provided था, ठीक है। जैसे लेट से कंपाउंड इंटरेस्ट का केस है, कंपाउंड इंटरेस्ट के केस में उन्होंने बोला कि आपने किसी से लोन लिया है, लोन लिया और चार साल बाद की बात करेंगे, तो मुझे यहाँ पर जब हम लोन को इक्वेट करेंगे ना तो इसकी वैल्यू लिखेंगे वहाँ पर फाइनल वैल्यू। मैं आपको आगे के सवालों में भी ये चीज़ दिखाऊंगा। आपको करना बस ऐसे ही कि यहाँ पर एक्स लिखा, इसको एडजस्ट किया, आज के समय की हम सबकी वैल्यू लिखना चाह रहे हैं बस, जब हम लोन को ख़त्म कर रहे हैं तो आंसर आ जाएगा आपका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है कि what annual instalment will start at rate of six four five zero due in four years at five percent simple interest. ये देखो फिर से वही कहानी, ए ऑप्शन। क्यों जी, आपका सिक्स फोर फाइव जीरो जो ड्यू है ना वो चार साल के अंत में ड्यू है। सिक्स फोर फाइव जीरो ये आपका ड्यू अमाउंट है। अब सिक्स फोर फाइव जीरो अगर आपका ड्यू अमाउंट है sir at the end of four years, जो ड्यू है इन फोर ईयर्स, अब आप मुझे ज़रा बता दो कि कोई भी ऑप्शन अगर लेते हो उसको चार से मल्टीप्लाई करते हो ना तो वैल्यू छः चार पाँच जीरो से कम आनी चाहिए।
इसमें देखो सारी वैल्यू जो है ज़्यादा दे रही है, केवल यही दे रहा है, क्योंकि भाई इंस्टॉलमेंट मोड में मैं जा ही तभी रहा हूँ जब मुझे कम देना पड़े इससे डिवाइडेड बाई फोर से, तभी इंस्टॉलमेंट का फ़ायदा है। तो एक ही ऑप्शन पॉसिबल है, वो ये है। अगर आप इसको कैलकुलेट करना चाहो तो बिल्कुल उसी तरीके से, कितने इंस्टॉलमेंट की बात कर रहा है, चार इंस्टॉलमेंट की बात कर रहा है, पाँच परसेंट की बात कर रहा है, तो आप सिंपली ऐसे शुरुआत कर सकते हो कि भैया हंड्रेड होगा, हंड्रेड फाइव होगा, हंड्रेड टेन होगा, हंड्रेड फिफ्टीन होगा, और ये वैल्यू इक्विवेलेंट किसके होगी आपकी सिक्स फोर फाइव ज़ीरो के। इसको आप सम करो तो आपको मिल जाएगा four hundred thirty corresponding to six four five zero. आपको निकालना क्या है सर कि हंड्रेड किसको करस्पॉन्ड करेगा, तो आप निकाल के ज़रा देखना, ये फोर थर्टी है आपका। अब इसमें अगर आप टू हंड्रेड फिफ्टीन जोड़ दो तो क्या मिलेगा, देखो ज़रा छः सौ पैंतालीस मिल जाएगा, है ना। तो ये वैल्यू आपकी सीधे सीधे हो गई पंद्रह सौ, पंद्रह सौ अगर ये वैल्यू हो गई आपकी तो ए ऑप्शन करेक्ट हो गया। समझ रहे हो आप, logic आपको बता दिया मैंने। अब चार इंस्टॉलमेंट हो, तीन इंस्टॉलमेंट हो, दो इंस्टॉलमेंट हो, सब लग जाएगा, आपसे कोई दिक्कत नहीं होगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है कि एक बॉय है जो एज्ड है ट्वेल्व ईयर्स, उसके पास एक लाख रुपए हैं जो कि एक ट्रस्ट के अंडर में है। ट्रस्टी ने क्या किया, कह रहा है कि छः परसेंट पर एनम के हिसाब से इसको इन्वेस्ट किया और माइनर बॉय को सम दिया पच्चीस सौ रुपये at the end of pocket money दे रहे हैं। देखो पच्चीस रुपये एक साल में कितना बड़ा गुनाह कर रहे हैं, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ दे रहे हैं एक साल के अंदर में पॉकेट मनी के लिए। और कह रहे हैं ट्रस्ट का खुद का एक्सपेंस जो है वो पाँच सौ रुपये पर एनम है। तो बताना है कि कितना अमाउंट इस माइनर बॉय को हैंड ओवर होगा जब वो अट्ठारह साल की एज को अटेन कर रहा है। सिंपल इंटरेस्ट नहीं है, कुछ नहीं दिया, सिंपल इंटरेस्ट ही लगाएंगे, बाकी कोई और मैकेनिज्म उन्होंने कुछ भी नहीं बताई है हमें कि कोई और मैकेनिज्म है जिसमें इंटरेस्ट निकालेंगे, कहीं और इन्वेस्ट करेंगे। मतलब सिंपल सी स्टोरी है कि हज़ार पे छः परसेंट निकाल लो पहले छः साल के लिए, क्योंकि ट्वेल्व ईयर्स से एटीन ईयर्स का जो गैप है वो छः साल का है, तो थर्टी सिक्स परसेंट इंटरेस्ट हो जाएगा। यानी आप जो देख रहे हो ना, ये एक लाख रुपए जो आपको यहाँ दिख रहे हैं, इस पर थर्टी सिक्स परसेंट का टोटल इंटरेस्ट मिलेगा, six into six, simple interest हर साल सेम रहता है, तो ये थर्टी सिक्स थाउजेंड का इंटरेस्ट मिला। अब एक्सपेंसेस में कितना गया आपको हो गया ढाई हज़ार यहाँ गया, two thousand five hundred, five hundred यहाँ गया, थ्री थाउजेंड पर मंथ चला गया, तो थ्री थाउजेंड इंटू सिक्स यानी एटीन थाउजेंड यहाँ से कम भी होंगे, तो थर्टी सिक्स बढ़ेगा, एटीन कम होगा, यानी आंसर कितना होगा वन लाख एटीन थाउजेंड। वो बहुत ही आसान सवाल था, मतलब कोई दम नहीं था इसमें अगर आप बेसिक अंडरस्टैंड करते हो तो। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन क्या कह रहा है कि sum of rupees X was put at simple interest at a certain rate for two years. Had it been put at three percent higher rate it would have fetched three hundred rupees more. आपको बताना क्या है कि the value of four X is six percent आपका थ्री हंड्रेड होगा, five into four twenty, twenty thousand. क्या कर रहा हूँ समझो, ये कह रहा है कि भाई अमाउंट एक्स है उसको सिंपल इंटरेस्ट पे आपने रखना रखा दो साल के लिए। अब अगर आपने तीन परसेंट हायर रेट पे रखा इसको तो तीन सौ रुपये ज़्यादा मिलेगा। भाई अगर तीन परसेंट हायर रेट पे आप रखते हो, यानी आप इंटरेस्ट जो भी था वो आर प्लस थ्री परसेंट करने की इच्छा रखते हो, तो अगर आर प्लस थ्री परसेंट आपने इंटरेस्ट किया तो एक साल में थ्री परसेंट के इक्विवेलेंट एक्स्ट्रा इंटरेस्ट मिलेगा। बात दो साल की कर रहे हो यानी सिक्स परसेंट एक्स्ट्रा मिल जाएगा। ये वैल्यू आपके तीन सौ के बराबर है। अगर ये वैल्यू तीन सौ के बराबर है तो आपका वन परसेंट कितना हो गया सर, दिख रहा है नहीं यहाँ पर कि वन परसेंट अगर निकालोगे तो फिफ्टी आ गया, यानी आपका जो प्रिंसिपल है वो आपको यहाँ से मालूम चल गया, वो है फाइव थाउजेंड, यानी एक्स पता चल गया फाइव थाउजेंड। पूछ क्या रहे हैं फोर एक्स, फोर एक्स क्या होगा आपका ट्वेंटी थाउजेंड। इतना आसान क्वेश्चन था। तो ज़्यादा टाइम आप क्वेश्चन को पढ़ने के बाद समझने में दीजिए, है ना। तुरंत पेन उठा के जब आप शुरुआत करते हो ना तो अननेसेसरीली लिखते हो, उसमें लिखने में भी एग्जाम में टाइम जाता है कि नहीं जाता है? बिल्कुल जाता है, तो उसको भी बचाइए, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number eleven. Question number eleven कह रहा है कि एक मनी लेंडर है, वो क्लेम करता है कि वो मनी को टेन परसेंट पर एनम के हिसाब से लेंड करता है सिंपल इंटरेस्ट पे, लेकिन वो कह रहा है कि इंटरेस्ट को वो एडवांस में ले लेता है, वो नहीं lends a sum for one year, ठीक है। तो बताना है कि एक्चुअली में किस इंटरेस्ट पे वो मनी को लेंड कर रहा है। तो देखो ये क्या कह रहा है, सिंपल सी स्टोरी क्या होती है कि एक्चुअली होता क्या है कि जब आपको दस परसेंट लेट से आपने किसी को सौ रुपये लेंड किया तो आप कहते हो कि मुझे ना टेन परसेंट इंटरेस्ट चाहिए, तो वो क्या करता है, वो इंटरेस्ट और प्रिंसिपल दोनों एक साथ आपको एक साल बाद वापस करता है, यानी एक सौ दस रुपये वापस करता है आपको, ठीक है। लेकिन यहाँ पर स्टोरी थोड़ी सी डिफरेंट है। यहाँ पर वो कह रहा है कि एक काम करो आप मुझे ना, आप मुझे मेरा इंटरेस्ट अभी दो, तो टेन रुपीज़ का इंटरेस्ट है तो ये सौ रुपये इसको लेंड कर रहा है, लेकिन कर क्या रहा है कि दस रुपये इंटरेस्ट अभी ले रहा है। तो इफेक्टिवली वो क्या कर रहा है, वो नाइन्टी रुपीज़ उसको लेंड कर रहा है, अगर इफेक्टिव की बात करूँ, क्योंकि उसने दस रुपये तो अभी ले लिया, और एक साल बाद वो क्या करेगा, कहेगा बस प्रिंसिपल दे दो मुझे, क्योंकि इंटरेस्ट तो मैंने पहले तुमसे ले ही लिया था दस परसेंट। तो इफेक्टिवली वो नाइन्टी रुपीज़ जो है दे रहा है उसको, और सौ रुपये बाद में उसने एक साल में वापस लिया। तो जो इफेक्टिव इंटरेस्ट है इसके हिसाब से अगर कैलकुलेट करने आप गए तो वो कितना हो जाएगा वन बाई नाइन, और वन बाई नाइन आपका क्या होता है eleven, one by nine percent, eleven point one one percent. तो बहुत आसान सा क्वेश्चन था, वो थोड़ा सा अगर आप लॉजिक अप्लाई करते तो आसानी से निकलता कि इंटरेस्ट कैलकुलेशन कैसे होती है, उस तरह से आसानी से आंसर आपका आ जाता, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number twelve. Question number twelve कह रहा है कि compound interest on a certain sum for two years at four percent per annum is given to be one zero two. तो बताना है कि सिंपल इंटरेस्ट सेम रेट पर दो साल का कितना होने वाला है। ओरली मार्क कर सकते हो हंड्रेड होगा। भाई पहली बात तो ये कि कंपाउंड इंटरेस्ट दिया हुआ है तो सिंपल इंटरेस्ट उससे ज़्यादा तो नहीं हो सकता है, कम ही होगा, इतना तो दिमाग उम्मीद करता हूँ आप लगा सकते हो कि सेम इंटरेस्ट पे सेम टाइम के लिए कंपाउंड इंटरेस्ट सिंपल इंटरेस्ट से ज़्यादा होगा। तो अगर कंपाउंड इंटरेस्ट वन ज़ीरो टू है तो सिंपल इंटरेस्ट उससे ज़्यादा तो नहीं हो सकता, दो ऑप्शन चला गया। अब ज़रा ध्यान से देखो कि क्या गैप इतना ज़्यादा हो सकता है फोर परसेंट इंटरेस्ट पे। सर जी अगर दस परसेंट इंटरेस्ट होता है तो दो साल में एक परसेंट का गैप आता है, यहाँ तो चार ही परसेंट है, तो गैप तो और छोटा होने वाला है। तो ये देखो जरा, ये ऐसा होगा क्या पचास हो जाएगा? नहीं, तो हंड्रेड के अलावा कोई आंसर सही हो नहीं सकता है, बट स्टिल मैं आपको कैलकुलेट भी करा कर दिखाता हूँ।
देखिए फोर परसेंट पे कंपाउंड इंटरेस्ट की बात करेंगे तो आपको पता है कि सिंपल इंटरेस्ट कितना होगा, eight percent. C I S I का डिफरेंस कितना होगा, पॉइंट वन सिक्स परसेंट होगा। ये eight point one six percent आ गया आपका। ये वैल्यू आपको दी है वन ज़ीरो टू, ठीक है, ये वैल्यू आपको वन ज़ीरो टू दी हुई है। अब आपको बताना है कि एट परसेंट क्या होगा। तो वो बहुत आसान है क्योंकि आप यहाँ पर अगर देखो इस पर्टिकुलर वैल्यू को और आप यहाँ से हंड्रेड परसेंट निकालने की कोशिश करो आप, ठीक है। तो आप कहोगे मुझे इस नंबर को देख के ऐसा महसूस हो रहा है कि अगर मैं इस नंबर तक पहुँचना चाहता हूँ तो मुझे किस वैल्यू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, राइट। ये थोड़ा सा इसके बारे में आप दिमाग लगाओ। तो आप कहोगे ये वैल्यू मुझे साफ साफ दिख रही है कि अगर ये वन ज़ीरो टू है तो इस नंबर को अगर मैं ध्यान से देखूँ तो ये नंबर मुझे साफ साफ दिख रहा है एट टाइम्स, ठीक है। तो अगर मैं वन परसेंट की बात करूँ यहाँ पर तो ये पर्टिकुलर वैल्यू मुझे दिख रही है कितना, ये वन ज़ीरो टू है, मैं इसको वन बाय एट अगर लिखता हूँ तो एक्चुअली में वन बाई एट नहीं होगा, ये कुछ हंड्रेड बाई एट टाइप का आ जाएगा वन परसेंट, ठीक है। तो फिर से मैं एट परसेंट अगर निकालने जाता हूँ तो ये हंड्रेड ही बचेगा। बहुत आसान था क्वेश्चन, अगर आप सही तरीके से सोचते तो कुछ बचा ही नहीं था। तो यार रफली आप सोचते कि eight point one six percent अगर वन ज़ीरो टू है तो मेरा एट परसेंट कहाँ बहुत आगे निकल जाएगा। तो अगर क्लोज ऑप्शन होते तब आपको इस तरह से कैलकुलेशन करनी पड़ती, वरना नहीं, ठीक है, क्लियर। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number thirteen. Question number thirteen कह रहा है कि sum of money at compound interest double itself in fifteen years, it will become eight times of itself in forty five years. कैसे भाई? देखो आप करो कि पंद्रह साल में डबल होता है, डबल का मतलब मल्टीप्लाइंग फैक्टर टू। पंद्रह साल में अगर कुछ भी percentage चेंज हो, इंटरेस्ट हो, अगर कोई नंबर दो गुना हो जाता है, सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे अगले पंद्रह साल में क्या होगा, फिर से दो गुना हो जाएगा। अगले पंद्रह साल में क्या होगा, फिर से दो गुना हो जाएगा, क्योंकि मल्टीप्लाइंग फैक्टर जो होता है वो अगर इक्वल टाइम स्लॉट्स में ले रहा हूँ कंपाउंड इंटरेस्ट में तो वो दो दो गुना होता रहेगा। तो आंसर क्या आ गया आपका, पंद्रह पंद्रह पंद्रह, यानी फोर्टी फाइव ईयर्स, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आ रहा है क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं अगला, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन करते हैं। कह रहा है कि if the amount is two point two five times of the sum after two years at compound interest compounded annually, the rate of interest per annum is fifty percent. कैसे भाई? तो ये कंपाउंड इंटरेस्ट का बेसिक स्ट्रक्चर क्या है, सक्सेसिव percentage इंक्रीज। अब ये कह रहे हैं कि किसी भी क्वांटिटी को दो बार टू टाइम्स अगर हमने सक्सेसिवली इंक्रीज किया तो वो टू पॉइंट टू फाइव टाइम्स हो गया। टू पॉइंट टू फाइव टाइम्स आपको क्या है, one point five into one point five करने से आपको मिलता है टू पॉइंट टू फाइव। दो बार किया ना आपने वन पॉइंट फाइव वन पॉइंट फाइव, तभी आपको टू पॉइंट टू फाइव मिलेगा। ये वन पॉइंट फाइव क्या हुआ, multiplying factor of a single step. तो इससे आप निकालो percentage इंक्रीज क्या है, फिफ्टी परसेंट हो गया। कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए आपको कि फिफ्टी परसेंट इसका आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर 15 क्या कह रहा है? कह रहा है what is the difference between compound interest on rupees five thousand for one and half years at four percent per annum accordingly is interest is compounded yearly और हाफ ईयरली। मतलब ये कह रहे हैं कि भाई 5000 पे वन एंड हाफ ईयर का आप इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट का डिफरेंस निकाल दो। एक बार जब वो एनुअल कंपाउंडिंग की जाती है, एक बार जब उसकी हाफ ईयरली कंपाउंडिंग की जाती है, और जो रेट इंटरेस्ट है वो 4% पर एनम दिया हुआ है। इस क्वेश्चन को मैं आपको विजुअली कराऊंगा और आपको बहुत मज़ा आएगा कि ऐसे भी कंपाउंड इंटरेस्ट हो सकता है क्या। समझदारी जब होती है, जब आपको चीज़ों की क्लैरिटी होती है ना, तो आप बाउंडेड नहीं होते हो, आप कुछ भी कर सकते हो। ध्यान से देखना, विजुलाइज करके इसका आंसर बहुत आसानी से आ चुका है 2.04। कैसे देखो, आपका पहला जो केस है जहां पर आपकी जो कंपाउंडिंग हो रही है वो हो रही है 6 मंथ्स में, हाफ ईयरली कंपाउंडिंग में। देखो क्या हो रहा है कि 5000 होगा, 6 मंथ्स के पीरियड के बाद ये कुछ और हो जाएगा, फिर 6 मंथ्स, फिर 6 मंथ्स, ये टोटल कहानी है। ठीक है, अब मैं जरा इन वैल्यूज़ को लिखूंगा। ये 5000 है तो ये वैल्यू आपकी आप जोड़ोगे ना यहाँ पर 4%, लेकिन 6 मंथ्स की बात कर रहे हो तो आपका ये 2% हो जाएगा, तो 2% आपको दे देगा 5100, मैं यहाँ लिख रहा हूँ 5100। फिर से आपका 2% लगेगा, 51 टाइम्स 2 102, यानी ये आपका हो गया 5202। मतलब ये मैं फिर से थोड़ा सा सही से लिख देता हूँ ताकि आपको कोई तकलीफ ना हो देखने में। ये वैल्यू आपकी 5100 हो गई और ये वैल्यू आपकी 5202 हो गई, और फिर से इस पर 2% लगेगा, फाइनल अमाउंट मिलेगा। जब आपकी एनुअल कंपाउंडिंग हो रही है 12 मंथ्स में तो आपका 5000 होगा यहाँ पर, और वो पूरी वैल्यू जो है ना 4% लग के पूरे एक साल में 5200 हो जाएगी, प्लस इस पर फिर से 2% लगेगा अगला। यही मतलब होता है ना कंपाउंडिंग का। एनुअल कंपाउंडिंग के केस में जो इंटरेस्ट होता है वो हम जोड़ते हैं एक साल बाद, फिर अगला जो पीरियड है वो 6 ही महीने का है, 6 मंथ्स का है, तो मैंने 2% उठा के लिख दिया। अब जरा देखते हैं कि यहाँ पर कहाँ कहाँ से इंटरेस्ट का डिफरेंस आने वाला है। मैं इसको थोड़ा ब्रेक करना चाहता हूँ 6 महीने में ब्रेक करूंगा तो देखिए जब कंपाउंडिंग एनुअल है एक साल बाद ही प्रिंसिपल बदलेगा। मैं इसको ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकता हूँ कि पहले 6 महीने 5000 पे 2%, टोटल 4% को ब्रेक कर रहा हूँ, अगले 6 महीने में भी 5000 पे 2%, एनुअल कंपाउंडिंग है सर, तो उसको मैंने ऐसे ब्रेक करके दिखा दिया। ठीक है, अब जरा देखना है डिफरेंस इंटरेस्ट का कहाँ आएगा। आप कहोगे यहाँ से तो बिल्कुल नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि 5000 2%, 5000 2%, 6 महीने का केस नहीं आने वाला। फिर देखिए डिफरेंस कहाँ से आने वाला है, आप कहोगे यहाँ से डिफरेंस आएगा, और वो डिफरेंस किसके इक्विवेलेंट है, 100 रुपीज़ पे आएगा 2%, दिख रहा है कि नहीं, 100 रुपीज़ पे 2% आने वाला है। ठीक है, क्योंकि 5100 पे 2%, 5000 पे 2%, 2% ऑफ 100 यानी 2 रुपीज़ का डिफरेंस तो भैया यहाँ से आ गया।
अगला जो डिफरेंस है ना वो दिख रहा है कि मैटर करेगा नहीं। आंसर आपका टू के बाद थ्री फिर एट फिर फोर दिया हुआ है, यहीं से आंसर आपका आ चुका है ए ऑप्शन, बट स्टिल आपको डिजिट मैच करानी है आत्मा की शांति के लिए तो करवा देता हूँ। अगला जो डिफरेंस आ रहा है वो देखो टू रुपीज़ पे आ रहा है, क्योंकि इन दोनों में डिफरेंस कितना है, टू रुपीज़ का है। टू रुपीज़ का टू परसेंट निकाल लो सर, कितना होता है पॉइंट जीरो फोर रुपीज़। तो आपका टोटल डिफरेंस हो गया two point zero four rupees. पहला option, the visual way of solving compound interest, कितनी आसानी से हो गया। और अब ना जाने क्या क्या रट रट के बैठ के दिमाग पे इतना बोझा आपने डाल रखा है ना। Basic successive percentage change, compounding का मतलब साइकिल्स, मैं आपको समझा चुका हूँ कि कैसे वो जुड़ता है जाके प्रिंसिपल इंटरेस्ट में। इन पे काम करो ना, चीज़ें आसान रहेंगे आपके लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन करते हैं। क्या कह रहा है, कह रहा है builder borrows twenty five fifty to be paid back with compound interest at the rate of four percent per annum by the end of two years in two equal yearly installments, how much will each installment be? Solve करते हैं, आसान कैलकुलेशन है पर आपको तकलीफ ना हो ये कोशिश करूंगा मैं। देखिए इंस्टॉलमेंट में वही तरीका है कि भाई ये इंस्टॉलमेंट का अमाउंट था जो लोन लिया गया, पहले लोन लिया गया, यहाँ लोन का केस है। यहाँ मुझे ड्यू अमाउंट नहीं मालूम है कि भाई दो साल के अंत में टोटल ड्यू अमाउंट क्या है, नहीं पता। यहाँ पर मुझे पता है कि ये अमाउंट एज ए लोन लिया गया है अभी। दो साल के बाद इसकी वैल्यू मैं लिख रहा हूँ कितनी होगी, देखो ज़रा, टोटल ड्यू अमाउंट इतना हो जाएगा। छब्बीस बटा पच्चीस कैसे लिख रहा हूँ, तकलीफ नहीं होनी चाहिए। देखिए sir, plus one by twenty five जो है इक्विवेलेंट होता है फोर परसेंट का। कोई भी नंबर अगर फोर परसेंट से इंक्रीज कर रहा है, plus one by twenty five उसका फ्रैक्शनल इक्विवेलेंट हुआ, इसका मतलब वो नंबर छब्बीस बटे पच्चीस गुना हो गया। ये वही कहानी है जैसे आप सिक्स बाई फाइव को वन पॉइंट टू भी लिखते हो, वन पॉइंट टू टाइम्स बोलो या सिक्स बाई फाइव टाइम्स बोलो। अब यहाँ पर वन पॉइंट जीरो फोर से मल्टीप्लाई करना आपके लिए थोड़ा मुश्किल हो सकता है, इसलिए इसको twenty six by twenty five लिख के चलो। तो ये तो टोटल ड्यू अमाउंट हुआ। अब यहाँ पर आए, एक इंस्टॉलमेंट की किस्त आपने अभी दी होगी वो तो एक्स ही रहेगी, लेकिन जो इंस्टॉलमेंट की किस्त आपने एक साल पहले दी होगी उसकी जो वैल्यू होगी वो कितनी हो जाएगी अब वन पॉइंट जीरो फोर टाइम्स या फिर छब्बीस बटे पच्चीस टाइम्स। सॉल्व करो जरा, आप कहोगे एक ट्वेंटी फाइव से तो ये गया, कितना आ गया one zero two into twenty six into twenty six, एक ट्वेंटी फाइव यहाँ से कैंसिल हो जाएगा तो ये वैल्यू ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई हो जाएगी। टोटल देखना आपका क्या आ गया फिफ्टी वन टाइम्स एक्स, और यहाँ पर आपका है one zero two into twenty six into twenty six, ये वैल्यू कितनी हो गई टू टाइम्स एक्स की वैल्यू कितनी आ गई six seventy six into two, thirteen hundred fifty two. थोड़ी सी कैलकुलेशन थी पर बहुत आसान कैलकुलेशन है, आपको थोड़ा कैलकुलेशन में थोड़ा सा कोशिश करनी पड़ेगी अपने आप को बेहतर बनाने की, है ना। तो ये सब चीज़ें मुश्किल नहीं है, तो बहुत छोटी सी कैलकुलेशन है, twenty six by twenty five लिख के बहुत आसानी से होगी। logic समझिए बस, logic ये है कि हम T is equal to two years, दो साल के अंत में नेट वैल्यूज़ बराबर कर रहे हैं, बस हो गया आंसर, कुछ भी नहीं बचेगा इसमें, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं क्या कह रहा है, कह रहा है the compound interest on a sum of rupees five thousand at 8% per annum for 9 months when interest is compounded quarterly is. Quarterly compounding कर रहे हो आप, तो इंटरेस्ट कितना हो गया सर? 2% हो गया एक क्वार्टर का। मैं 5000 से स्टार्ट कर रहा हूँ, जरा ध्यान समझना। और आप बात करो 3 क्वार्टर्स की, कंपाउंडिंग कैसे कर रहे हो क्वार्टरली, तो मुझे क्वार्टरली इंटरेस्ट लिख के ऐसे सक्सेसिव लगाना पड़ेगा 3 बार, 1 1 1 1 पीरियड मतलब 3 मंथ्स। अब जरा ध्यान से देखना, यहाँ 500 का 2% जो आपका निकल के आएगा वो कितना आ जाएगा, 100। अब एक चीज़ ध्यान से देखना, कंपाउंड इंटरेस्ट में अगले साल का जो इंटरेस्ट होता है वो पिछले साल के इंटरेस्ट से रेट ऑफ इंटरेस्ट percentage ज़्यादा होता है। तो ये अगर 100 है तो ये वैल्यू कितनी होगी आपकी 102, क्योंकि आप 2% यहाँ बढ़ा दोगे। फिर आप आगे जाओगे तो ये वैल्यू आप निकालोगे, ये भी 2% बड़ी होगी, इसका 2% अगर आप निकालते हो तो ये होगी आपकी 2.04। यहीं से आंसर आ गया कि लास्ट में 0.04 आने वाला है, क्योंकि बाकी तो सारे नंबर इंटीजर में थे। 0.04 अगर लास्ट में आने वाला है तो केवल सी सही हो सकता है। अगर दो ऑप्शन में 0.04 होते तो भी कोई तकलीफ नहीं थी, आप जोड़ लेते सर यहाँ से कि ये आपका हो गया। सिंपल सा देखो, एक साल में आपका यहाँ साफ साफ दिखा कि इंटरेस्ट कितना हुआ आपका 100 रुपीज़, फिर 102 हुआ आपका, और ये आपका 104.4 हो गया। टोटल अगर आप ऐड कर लेते तो आपको वैल्यू मिल जाती कि one zero six point three zero six point zero four होगी, है ना। कैलकुलेट कर लो, कोई भी मुश्किल नहीं है, आसानी से होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है कि compound interest earned by Suresh on a certain amount at the end of 2 years at the rate of 8% per annum is given. मतलब 2 साल के अंत में 8% पर एनम के हिसाब से जो कंपाउंड इंटरेस्ट मिला वो 1414.4 मिला। अब कह रहा है कि टोटल अमाउंट जो सुरेश को मिला होगा at the end of 2 years in the form of principal plus interest earn, ये हमें बताना है कि प्रिंसिपल और इंटरेस्ट को मिला के मिला टोटल अमाउंट कितना मिला अगर इतना इंटरेस्ट है 8% के हिसाब से। तो देखिए आपको बिल्कुल पैनिक नहीं होना है, पहले तो आपको ये सोचना है कि 8% के हिसाब से टोटल इंटरेस्ट मिलेगा कितना। 16.64% का टोटल इंटरेस्ट होगा, जो कि आपका यहाँ पर दिया हुआ है 1414.4। ठीक है, ये इंटरेस्ट का अमाउंट दिया हुआ है। अब मुझे निकालना क्या है, आप जरा ध्यान से देखो, मुझे निकालना है कि प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट क्या होगा। इतना देखते ही मुझे पता है कि जो मेरा आंसर आने वाला है वो बी ऑप्शन है। आप कहोगे इतना जल्दी कैसे निकाल लिया, समझाता हूँ। देखो इस percentage को देख के आपके दिमाग में आना चाहिए कि लगभग वन बाई सिक्स है। अगर ये वैल्यू लगभग वन बाई सिक्स है तो मेरी ओरिजिनल जो वैल्यू होगी, आप जरा ध्यान से देखना वो क्या होगी। आप अगर ये ऑल्दो वन बाई सिक्स एग्जैक्टली नहीं है बट वेरी क्लोज है ना, 16.66, 16.64, तो आपको ये वैल्यू मेरी हो जाएगी। सिंपल सा अगर मैं करता हूँ तो 84, और यहाँ पर ये भी वैल्यू आपको क्या देगा 84, 6 टाइम से मल्टीप्लाई करोगे, और यहाँ पर 2.4, कुछ ऐसा आ जाएगा, 8500 के आसपास आ रहा है। अब ये वैल्यू आप जरा ध्यान से देखो, ये तो हो गया आपका प्रिंसिपल, इसमें आप लगभग इंटरेस्ट जरा जोड़ो, अगर आप इंटरेस्ट इसमें जोड़ रहे हो तो आप लगभग किसके करीब पहुंच रहे हो, 10,000 के आसपास पहुंच रहे हो। एक ही ऑप्शन है सर, बी ऑप्शन, ज़्यादा कोई दिमाग ही नहीं लगाना है। ये वैल्यू अगर 8500 के आसपास आ गई तो ये वैल्यू कहाँ जाएगी, 10,000 के आसपास, खत्म क्वेश्चन, और कुछ भी नहीं करना था इसमें कि आप अननेसेसरी कैलकुलेशन में उलझ गए और समय की बर्बादी कर दी। ठीक है, इवन आपको ये वैल्यू जो आपने लिखी है 16.64, इसमें अगर तकलीफ हो रही तो भाई ये कुछ नहीं है, ये 8% का सक्सेसिव percentage टोटल है दो बार का, क्योंकि वही तो कंपाउंड इंटरेस्ट होता है। तो मैंने लिखा कि सी आई कितना होगा 16, और सी I S I में डिफरेंस कितना होगा आपको पता ही है, 8 का स्क्वायर लेके 100 से डिवाइड करना 0.64, तो इसीलिए वो 16.64% मैंने डायरेक्ट उठा के लिख दिया, इतना सी आई होगा। एग्जैक्ट कैलकुलेशन में मैं इंटरेस्टेड बिल्कुल भी नहीं हूँ, आपको भी नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 19 करते हैं। कह रहा है कि simple interest accrued on an amount of rupees 84,000 at the end of 3 years is given, what would be the compound interest accrued on the same amount at the same rate in the same period. ठीक है, अब देखिए मैं बहुत आसानी से इस क्वेश्चन को आपको करा, कराने जा रहा हूँ, और जरा ध्यान से देखना। आप मुझे ये बताओ कि जब आपने ये देखा कि simple इंटरेस्ट टोटल जो है 3 साल का 30240 है simple इंटरेस्ट, तो simple इंटरेस्ट एक साल का कितना होगा? आप कहोगे वो होगा 10,080। अब ये वैल्यू मुझे साफ साफ दिख रही है कि इसका 12% है। कैसे? ये वैल्यू है 8400 प्लस आपका 1680, ये जो है साफ साफ मुझे दिख रहा है कि भाई 1% 84 आपका निकल के आया 840, उसका 2% है, डबल है 1680। 12% मुझे साफ साफ दिख गया, मुझे इंटरेस्ट मालूम चल गया। अब देखिए जब मुझे इंटरेस्ट पता चल जाता है, इंटरेस्ट पता चलने के बाद मैं कैसे अपना आंसर मार्क करूंगा, बहुत आसानी से करूंगा। मुझे पता है कि सर अगर ये 10% होता तो 3 साल में जो simple इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट में जो डिफरेंस होता वो कितना होता, 3.1% का। स्टैंडर्ड वैल्यू पढ़ा चुका हूँ आपको, 3.1% का गैप होता। यहाँ पर ध्यान से देखो 1% कितना है, 840 के आसपास है। अगर आपने इसका 3% निकालने की कोशिश करी तो 2500 के आसपास आएगा, यानी जो भी simple इंटरेस्ट है उसमें लगभग 2500 से ज़्यादा जोड़ना पड़ेगा तब मैं जाके जो है अपना कंपाउंड इंटरेस्ट मुझे मिलने वाला है। आप जरा ध्यान से देखना यहाँ पर 30240 में अगर आप 2500 जोड़ते हो 2500, तो जो वैल्यू मिले, मिलेगी आपको वो कहाँ मिलेगी, आपको पता है ना कि इससे भी आगे निकल जाएगी। और चूंकि इंटरेस्ट 12% है तो एक्चुअल वैल्यू उससे भी आगे होगी। नहीं, एक ही ऑप्शन पॉसिबल है, वो है डी ऑप्शन। ओरली मार्क कर सकते हो आप इस क्वेश्चन को भी, अगर आपके अंदर थोड़ी सी समझदारी है तो ये क्वेश्चन आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं कर पाएगा। आप देखोगे और इस क्वेश्चन को मार्क करोगे बिना किसी प्रॉब्लम के।
ठीक है, एक तो ये तरीका हुआ। देखिए दूसरा तरीका और भी है, बहुत सारे तरीके इस क्वेश्चन को करने के, मैं आपको सारे तरीके बता देता हूँ, पर ये सिंपलेस्ट तरीका था जिसमें आपने देखा और मार्क कर दिया बिना किसी टेंशन के। देखिए दूसरा तरीका था कि जब आपको ट्वेल्व परसेंट मिल गया तो ट्वेल्व परसेंट मिलने के बाद आप कंपाउंड इंटरेस्ट की कैलकुलेशन करने चले जाते, और कैसे करते वो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए पहले साल का जो इंटरेस्ट है, अगर सिंपल इंटरेस्ट आपका टेन थाउजेंड एटी है तो कंपाउंड इंटरेस्ट भी टेन थाउजेंड एटी होगा। अगले साल का जो इंटरेस्ट होगा वो इससे बारह परसेंट ज़्यादा होगा। बारह परसेंट निकालना तो ये अस्सी को भूल जाना, क्योंकि अस्सी का बारह परसेंट मतलब क्या ही फर्क पड़ेगा, दस के आसपास होगा। ऑप्शन में अच्छा खासा गैप है सर, छोड़ दो, टेन थाउजेंड के हिसाब से बारह निकालो, ये बारह सौ बढ़ जाएगा। ठीक है, उसके बाद आपको एक चीज़ और बताता हूँ कि जो अगले साल का इंटरेस्ट निकालना है ना, तो इस बढ़ी हुई वैल्यू से, ठीक है, हर साल क्या होता है कि जो इंटरेस्ट होता है ना वो बारह परसेंट से बढ़ जाता है। तो यहाँ पर आप कहोगे कि ये वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली टेन थाउजेंड एटी प्लस बारह सौ होगा। फिर से आप बारह परसेंट निकालोगे तो देखो ये तो आएगा ही, इसका बारह सौ हो जाएगा, और ये वैल्यू कितनी आएगी आप जरा निकालो, जो एक्स्ट्रा आपने बारह सौ निकाला यहाँ बारह परसेंट के हिसाब से, उसका फिर से बारह परसेंट, तो इस बारह सौ का बारह परसेंट मतलब एक सौ चौवालीस हो गया। अब देखो तीन साल का इंटरेस्ट आपके सामने लिखा हुआ है, तो टेन थाउजेंड एटी को तीन बार ले लो तो वो वैल्यू आपकी तो साफ साफ दिख रही है, सिंपल इंटरेस्ट हो गई three zero two four zero, plus में बढ़ाना कितना है लगभग बारह सौ और तेरह सौ चौवालीस, पच्चीस सौ के आसपास, पच्चीस सौ समथिंग। तो मुझे साफ साफ वैल्यू जाती हुई दिख रही है वो थर्टी टू प्लस, मैंने एग्जैक्टली कैलकुलेट किया ही नहीं है, तो एग्जैक्टली अगर मैंने कैलकुलेट किया नहीं है तो इसलिए थोड़ा बहुत डिफरेंस तो आपको दिखेगा ही दिखेगा, उसकी आप बिल्कुल टेंशन मत लो। ठीक है, मेरा पर्पज़ यहाँ पर यह है कि मेरे को आंसर मिल जाए, अप्रॉक्सीमेट करके अगर आंसर मिल रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, अगर एग्जैक्टली कैलकुलेट करना होता तो और एग्जैक्ट कैलकुलेट करते। जिनको एग्जैक्टली निकालने की इच्छा है आप निकालो इसका ट्वेल्व परसेंट एग्जैक्ट, जो भी है इसमें ऐड करो, यहाँ लिखो, उसका ट्वेल्व परसेंट निकालो एग्जैक्ट, यहाँ लिखो, जोड़ डालो, आ जाएगा आंसर आपका। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, एग्जैक्ट भी निकल आएगा, but this is how you will do it quickly, right. Question number twenty क्या कह रहा है, देखिए कह रहा है मिस्टर एक्स ने इन्वेस्ट किया सर्टेन अकाउंट में, टू डिफरेंट स्कीम है ए और बी, और स्कीम ए ने कहा कि twelve percent per annum simple interest दिया, स्कीम बी ने क्या किया कंपाउंड इंटरेस्ट ऑफर किया टेन परसेंट पर एनम, और ये कह रहा है स्कीम ए में दो साल के बाद जो इंटरेस्ट एक्रू हुआ वो थर्टी सिक्स हंड्रेड हुआ और टोटल अमाउंट इन्वेस्टेड दिया था थर्टी फाइव थाउजेंड। तो मैं बताना क्या है कि interest accrued on the amount invested in scheme B क्या होगा, फोर्टी टू हंड्रेड सर। इतना जल्दी? हाँ इतना जल्दी करना है, ध्यान से देखो। थर्टी सिक्स हंड्रेड जो इंटरेस्ट आया स्कीम ए में, आप मुझे बताओ बारह परसेंट के हिसाब से दो साल में कितना इंटरेस्ट आएगा, सिंपल इंटरेस्ट ट्वेंटी फोर परसेंट। यहाँ से जो अमाउंट इसमें इन्वेस्ट हुआ है मुझे साफ साफ दिख रहा है कि पंद्रह हज़ार इन्वेस्ट हुआ है स्कीम ए में। फिफ्टीन थाउजेंड अगर स्कीम ए में इन्वेस्ट हुआ तो स्कीम बी में कितना इन्वेस्ट हुआ, ट्वेंटी थाउजेंड।
और ट्वेंटी थाउजेंड में टेन परसेंट पर एनम का इंटरेस्ट आपने दिया है, दो साल की बात करो तो इक्कीस परसेंट आपका इंटरेस्ट हो जाएगा। Twenty one percent of twenty thousand कितना हो गया, फोर्टी टू हंड्रेड। तो सवाल जितना भयानक लिखा होता है ना उतना भयानक होता नहीं है, उसको बस पढ़ के जो की एरियाज हैं वो आप पकड़ लो। अगर की एरियाज आपने पकड़ लिया तो क्वेश्चन में कोई दम ही नहीं बचेगा, आप तो क्वेश्चन को ऐसे ओरली सॉल्व कर दोगे। ठीक है, चलते हैं अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है Abhishek invested an amount of rupees twenty nine thousand in two parts under two different schemes A and B and earn a total interest of three eight four zero. दो स्कीम्स में टोटल अमाउंट ट्वेंटी नाइन थाउजेंड है, कुछ पार्ट इसमें कुछ पार्ट इसमें इन्वेस्ट किया तो ये मिला टोटल इंटरेस्ट। बताना क्या है कि जो इंटरेस्ट स्कीम्स में है वो पंद्रह और बारह परसेंट है, तो आपको बताना है what was the initial amount that was actually invested in scheme A. तो बहुत आसान सवाल है, एलिगेशन का इस्तेमाल करेंगे फटाक से निकलेगा। तो एक चीज़ करते क्या है कि ये जीरो जीरो काट दो, जरूरत पड़ेगी नहीं, क्योंकि फिफ्टीन परसेंट निकालेंगे तो यहाँ से काम हो जाएगा, ट्वेल्व परसेंट निकालेंगे तो काम हो जाएगा। जीरो मैंने काट दिया है, रेशियो निकालना है ना अल्टीमेटली, एक एक जीरो काटने का फर्क नहीं पड़ेगा। और साथ में जब हम इसका पंद्रह परसेंट निकालने जाएंगे तो ये दो जीरो रहेंगे तो इंटीजर ही रहेगा। अब देखिए मैं क्या कर रहा हूँ कि भाई टोटल इंटरेस्ट मिला थ्री एटी फोर, अगर पूरा अमाउंट पंद्रह परसेंट से इन्वेस्ट किया गया होता तो आप ज़रा बताओ कितना इंटरेस्ट मिलता, तो आप कहते हैं टू नाइन्टी प्लस वन हंड्रेड फोर्टी फाइव, ठीक है, तो ये वैल्यू आपको मिलती। आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, मैं पंद्रह परसेंट कैसे निकाल रहा हूँ मैं फिर से समझाता हूँ। मैंने निकाला पहले टेन परसेंट तो टू नाइन्टी आ गया, फिर मैंने निकाला फाइव परसेंट तो फाइव परसेंट की वैल्यू कितनी है वन हंड्रेड एंड फोर्टी फाइव, तो ये साफ साफ मुझे दिख रहा है कि ये वैल्यू कितनी हो गई फोर हंड्रेड एंड थर्टी फाइव, ठीक है, ये मैंने यहाँ लिख दिया। फिर मैंने अगर बारह परसेंट पे टोटल अमाउंट इन्वेस्ट कर दिया होता तो मुझे इंटरेस्ट कितना मिलता, तो आप कहते टू नाइन्टी तो आपका टेन परसेंट होता, टू परसेंट और निकालते तो फिफ्टी एट और जोड़ते तो ये वैल्यू आ जाती है आपकी थ्री हंड्रेड एंड फोर्टी एट, यहाँ लिख रहा हूँ, ठीक है, बिल्कुल टेंशन नहीं होनी चाहिए। अब देखो जरा डिफरेंस निकालो तो ये डिफरेंस आपका थर्टी सिक्स आ गया और यहाँ पर ये डिफरेंस कितना आ गया फिफ्टी वन, राइट। डिवाइड करो जरा थ्री से, ट्वेल्व रेशियो सेवनटीन आ गया। टोटल कितने हो गए ट्वेंटी नाइन पार्ट्स, टोटल अमाउंट कितना है ट्वेंटी नाइन थाउजेंड। तो स्कीम ए और स्कीम बी की अगर हम बात करेंगे तो ट्वेल्व और सेवनटीन कितना है ट्वेंटी नाइन है, तो ये ट्वेल्व थाउजेंड हो गया, ये सेवनटीन थाउजेंड हो गया, टोटल अमाउंट ट्वेंटी नाइन थाउजेंड। तो स्कीम ए में कितना गया ट्वेल्व थाउजेंड। कितनी आसानी से क्वेश्चन निकल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने किया क्या कि यहाँ पर इंटरेस्ट की वैल्यू को एज इट इज यहाँ पर उठा के रख दिया और फिर हमने निकाला कि टोटल अमाउंट को अगर हमने पंद्रह परसेंट पे इन्वेस्ट किया होता तो इतना मिलता, टोटल अमाउंट को इतने पे किया होता तो मुझे इतना मिलता, बारह परसेंट पे, तो इनका मिक्सचर मुझे इतना दे रहा है तो इनका रेशियो क्या है, निकल गया आसानी से, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है certain amount earn simple interest of rupees seventeen fifty after seven years, had the interest been two percent more how much more interest would it have earned. नहीं बता सकते, क्यों सर? क्योंकि प्रिंसिपल नहीं निकाल सकते हम। ये जो इन्फॉर्मेशन दी हुई है केवल इंटरेस्ट की इन्फॉर्मेशन है, प्रिंसिपल हम नहीं निकाल सकते इस इन्फॉर्मेशन से, ठीक है। अगर हम प्रिंसिपल नहीं निकाल सकते तो हम ये नहीं निकाल सकते हैं कि टू परसेंट अगर ज़्यादा इंटरेस्ट होता तो कितना और इंटरेस्ट मिला होता, तो we can not calculate it, it can not be determined based on the given data, incomplete data है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है कि Dharma invested rupees P for 3 years in a scheme A which offer 12% per annum simple interest. Very good. She also invested rupees P plus 400 in scheme B which offered 10% compound interest. Okay, for 2 years, right? तो कह रहा है कि if the amount received from scheme A was less than that received from scheme B by rupees 304, then what is the value of P? तो यहाँ से आपका 304 दिया हुआ है, वहाँ पर वो वैल्यू मैं निकाल सकता हूँ, 400, 21% 84 और आ जाएगा। तो ये पर्टिकुलर वैल्यू हो गई आपकी 484, डिफरेंस हो गया आपका 180, 15% अगर 180 के बराबर है तो आपकी वैल्यू कितनी होगी 1200। क्या कर रहा था समझाता हूँ। देखिए सर, पहली चीज़ तो आप ये समझो कि पहले जो डिफरेंस दिया हुआ है, कुछ डिफरेंस दिया हुआ है कि दोनों स्कीम्स में जो मिला उसका डिफरेंस 304 का है। तो पहला डिफरेंस तो मुझे साफ साफ दिख रहा है कि जो अमाउंट इन्वेस्ट हुआ है उसी में दिख रहा है। कितने का डिफरेंस है? 400 का, ठीक है। एक में पी लगा, एक में पी प्लस 400 लगा। सीधा सीधा डिफरेंस पहले ही 400 का बना हुआ है। स्कीम बी जो है ए से 400 ज़्यादा है इनिशियल। उसके बाद क्या हो रहा है कि जब आप इन्वेस्ट कर रहे हो ना तो देखो क्या क्या गेन हो रहा है। अब 400 स्कीम बी ज़्यादा है। अब ध्यान से देखना, यहाँ पर जो गेन होगा 12% के हिसाब से 3 साल का, वो 36% का गेन है, राइट। तो वो क्या करेगा, ये जो मार्जिन आपका है, ये जो गैप है, बी ऑलरेडी लीड कर रहा था, लेकिन ए क्या करेगा, 36% लाने से इसको 36% कम कर देगा, ठीक है। ये लीड कम होगा, पहले बी का लीड था लेकिन ए ने इतना गेन किया तो ये माइनस हुआ। लेकिन ए ने भी तो 21% गेन किया, 10% कंपाउंड इंटरेस्ट पे 2 साल में 21% गेन किया, तो ये भी लिख दिया मैंने प्लस 21%। प्लस ए ने और भी गेन किया, ये 400 का 21%, क्योंकि भैया 400 P plus 400 amount invested है ना, तो उस 400 पे भी 21% निकालो तो वो वैल्यू कितनी आ गई, 84 आ गई। और ये डिफरेंस आपको दे रखा है कितना, 304। देखो यहाँ से, यहाँ से 15% आया, उधर लेके जाओ, 15% हो गया, ये वैल्यू 484 माइनस 304 आपका हो गया 180। यही मैं कर रहा था, आंसर क्या हो गया 1200। 100% निकाल लो यहाँ से, 1% 1.2 आ गया ना आपका, 100% कितना हो गया आपका 1200 रुपये। तो कैलकुलेशन बहुत आसानी से हो सकती है अगर आप शुरू से क्वेश्चन अच्छे से पढ़ते हो और मेंटली थोड़ा आदत है चीज़ों को आप स्टोर कर सकते हो, तो जो काम आप कॉपी पे करते हो वो दिमाग में कहीं ज़्यादा तेज कर सकते हो। मैंने क्या किया, पहले मैं जान रहा था कि यहाँ डिफरेंस ऑलरेडी 400 है, 36% गेन किया ए ने, उसको माइनस किया, बी ने 21% गेन किया उसको प्लस किया, साथ में बी ने ये भी गेन किया, क्योंकि यहाँ पर क्या है ये सर, ये वैल्यू है पी प्लस 400, तो पी पे तो 21% का गेन हुआ है, मैंने ऐसे लिख दिया, लेकिन 400 पे भी तो 21% का गेन हुआ, 10% ट्वाइस कंपाउंड इंटरेस्ट 21%।
क्वेश्चन नंबर 24 क्या कह रहा है कि compound interest on a certain sum for two years at ten percent per annum is rupees पाँच सौ पच्चीस। तो सिंपल इंटरेस्ट बताना है उसी सम पे डबल टाइम और हाफ रेट ऑफ इंटरेस्ट। देखिए बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहे हैं, डबल टाइम और हाफ रेट ऑफ इंटरेस्ट का क्या मतलब हुआ, वही बात हुई ना। सिंपल इंटरेस्ट में जो टोटल इंटरेस्ट डिसाइड करता है वो टाइम और रेट। आप कह रहे हो कि टाइम को आपने डबल कर दिया, रेट को हाफ कर दिया, तो सिंपल इंटरेस्ट सेम ही रहेगा, ठीक है, फर्क नहीं पड़ेगा। तो मतलब मुझे यही निकालना है कि भाई दो साल का अगर कंपाउंड इंटरेस्ट टेन परसेंट के हिसाब से पाँच सौ पच्चीस है तो सिंपल इंटरेस्ट क्या होगा। आप पहली बात तो कहोगे ज़्यादा तो नहीं होगा, कम ही होगा, और कम ही होगा तो पास में ही होगा, पाँच सौ ही होगा। चलिए समझते हैं क्या दिया हुआ। देखिए इक्कीस percent compound interest ten percent दो साल का कितना होगा, ट्वेंटी वन परसेंट, वो कितना दिया है आपका पाँच सौ पच्चीस। आपको निकालना क्या है बीस परसेंट। तो बीस परसेंट कैसे निकलेगा सर, ये नंबर जरा ध्यान से देखो। इक्कीस को अगर आप पच्चीस से मल्टीप्लाई करते हो, ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करते हो तो आपको मिलता है फाइव ट्वेंटी फाइव। तो अगर मेरे पास बीस है तो मैं इसको भी ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये कितना मिल जाएगा मुझे, फाइव हंड्रेड। हो गया आंसर, करेक्ट आंसर हो गया फाइव हंड्रेड है नहीं, ठीक है। तो इतनी आसानी से क्वेश्चन लगते हैं अगर आप सही से इसको करो तो। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव क्या कह रहा है कि Raman invested P for two years in scheme A which offered twenty percent per annum compound interest. He lent the interest earned from scheme A to Shubh at the rate of 7.5% per annum simple interest. At the end of 2 years, Shubh gave rupees 3036 to Raman and thereby repaid the whole amount loan plus interest. तो बताना है what is the value of P. अब देखिए बहुत आसान सवाल है ये। आप देखिए ट्वेंटी ट्वेंटी के हिसाब से आपको मिल जाएगा forty four percent, forty four percent का निकालेंगे पंद्रह परसेंट, सिक्स पॉइंट सिक्स, ठीक है, फिफ्टी पॉइंट सिक्स परसेंट आपका थ्री जीरो थ्री सिक्स हो गया। How many times, six times, six thousand answer हो गया। अब मैं समझाता हूँ मैंने क्या किया यहाँ पर, ठीक है। देखो जरा ध्यान से, यहाँ पर पहली बात तो बीस परसेंट का अगर कंपाउंड इंटरेस्ट एनुअली है तो जो टोटल वैल्यू उसको मिलने वाली है वो क्या होगा, इंटरेस्ट जो अमाउंट है वो फोर्टी फोर परसेंट हो जाएगा यहाँ पर, forty four percent of the principal. अब आप कह रहे हो कि इसका ना, इसको बढ़ा रहा है पंद्रह परसेंट से, क्योंकि ये क्या कर रहा है, ये जो भी इंटरेस्ट मिला उसको फोर्टी फोर परसेंट का, उसने seven point five per annum simple interest पे किसी और को दे दिया, शुभ को दे दिया सिंपल इंटरेस्ट पे। तो दो साल में टोटल इंटरेस्ट इस पे कितना आएगा, इस फोर्टी फोर परसेंट के इक्विवेलेंट जो अमाउंट है उस पे पंद्रह परसेंट और लग जाएगा। अब मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ ये कितना होगा, ये फोर्टी फोर एज्यूम कर लो, ये percentage भूल जाओ, बाद में लगा देंगे ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। फिफ्टीन परसेंट अगर फोर्टी फोर का निकालना है तो फिफ्टीन परसेंट पहले निकालो फोर्टी का, वो हो जाएगा सिक्स। फिफ्टीन परसेंट फोर का फिर क्या होगा, पॉइंट सिक्स, जोड़ दो कितना हो गया फिफ्टी पॉइंट सिक्स। अब percentage जो हटा लिया था वो लगा दिया। अब ये वैल्यू आप कह रहे हो कि फिफ्टी पॉइंट सिक्स परसेंट जो है वो थ्री जीरो थ्री सिक्स के बराबर है। यहाँ से वन निकालो आप जरा, वन परसेंट कितना होगा आपका, साफ साफ मुझे दिख रहा है कि वन परसेंट आपका सिक्सटी के बराबर हो गया है ना। देखो ना, सिक्स टाइम्स ले जाओ, सिक्सटी टाइम्स ले जाओ तो क्या होगा, ये वैल्यू जो आपकी दी हुई है ये थ्री जीरो थ्री सिक्स आ जाएगी। तो टोटल वैल्यू कितनी होगी, सिक्स थाउजेंड। आसानी से आंसर निकल रहा है बिना किसी प्रॉब्लम के। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स देखते हैं। कह रहा है कि a person invested equal amounts in two schemes A and B at the same rate of interest. Scheme A offers simple interest while scheme B offers compound interest. After two years he got rupees one nine two zero from scheme A as interest and rupees two one one two from scheme B. If the rate of interest is increase by four percent, what will be the total interest after two years from both the schemes? समझाता हूँ इस सवाल को क्या है। देखिए, पहले तो मुझे अगर टू इयर्स का सिंपल इंटरेस्ट दिया है, क्वेश्चन कितना भयानक लग रहा है नहीं, सेम रेट बोल रहे हैं, ठीक है। तो पहले तो समझते हैं कि अगर इक्वल अमाउंट इन्वेस्ट किया गया, सेम रेट से किया गया, तो टू इयर्स का अगर सिंपल इंटरेस्ट नाइनटीन हंड्रेड ट्वेंटी है तो एक साल का सिंपल इंटरेस्ट कितना होगा, नाइन सिक्सटी, हाफ ऑफ इट। और जो एक साल का सिंपल इंटरेस्ट होता है वही एक साल का कंपाउंड इंटरेस्ट भी होता है, क्योंकि यहाँ पर कंपाउंडिंग की बात उन्होंने कुछ की नहीं तो वो कंपाउंडिंग एनुअली होगा। तो पहले साल का सिंपल इंटरेस्ट, पहले साल का कंपाउंड इंटरेस्ट दोनों एक ही बात है। नाइन सिक्सटी लिखा। जैसे मैंने ये लिखा मुझे ये पता लगा कि सेकंड ईयर का कंपाउंड इंटरेस्ट क्या होगा। टोटल दो साल का टू वन वन टू है, तो सेकंड ईयर का जो कंपाउंड इंटरेस्ट होगा वो वन वन फाइव टू होगा, तभी ये मिला के टू वन वन टू होगा टोटल कंपाउंड इंटरेस्ट दो साल का। ये लिखते ही मुझे मालूम है कि ये पर्टिकुलर जो वैल्यू मुझे यहाँ साफ साफ दिख रही है ये वन नाइन्टी टू अप है, जिसका मतलब है ट्वेंटी परसेंट। तो जो अगले साल का इंटरेस्ट पहले साल के इंटरेस्ट से कितना परसेंट ज़्यादा है कंपाउंड इंटरेस्ट में, वही रेट परसेंट होता है। रेट परसेंट मुझे मिल गया ट्वेंटी परसेंट। अब रेट परसेंट मुझे ट्वेंटी परसेंट मिल गया तो मैं दिखाता हूँ ये क्वेश्चन आपके लिए कितना आसान है। ठीक है, अब कुछ नहीं बचा, रेट परसेंट मालूम है, मैं आगे दिखाता हूँ कैसे कैलकुलेट करेंगे। सो ट्वेंटी परसेंट अगर रेट परसेंट है सर, तो आप मुझे ज़रा एक चीज़ बता देना कि जो आपका सिंपल इंटरेस्ट होगा वो कितना होगा, फोर्टी परसेंट। किसके बराबर दिया है, वन नाइन टू जीरो के, दो साल का फोर्टी परसेंट वन नाइन टू जीरो। यहाँ से हंड्रेड परसेंट ज़रा निकालो, कितना आ रहा है, फोर्टी एट हंड्रेड। ठीक है, फोर्टी एट टाइम्स फोर आपका होता है वन नाइन्टी टू, तो ये फोर्टी एट हंड्रेड हो गया हंड्रेड परसेंट। अब देखना जो एस आई आपका होगा वो कितना होगा, चालीस परसेंट होगा। जो आपका सी आई होगा उस केस में वो चौवालीस परसेंट होगा। पर हमें इससे मतलब नहीं है, अब हमें मतलब है कि अगर फोर परसेंट इंटरेस्ट को इंक्रीज कर दिया जाए तो अब कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट का सम क्या होगा। अब जरा ध्यान से समझो, ये चीज़ जरा ध्यान से समझते हैं। पहली चीज़ तो आप ये समझो यहाँ पर कि भाई ये प्रिंसिपल है मेरा, ठीक है। अब जरा देखते हैं कि क्या आंसर होने वाला है यहाँ पर। आप कहोगे अब आप इंटरेस्ट को ट्वेंटी फोर परसेंट करने जा रहे हो, ट्वेंटी फोर परसेंट अगर आपने इंटरेस्ट किया तो आप जरा ध्यान से देखना कि जो एस आई होगा टोटल वो तो हो गया आपका फोर्टी एट परसेंट, और जो सी आई होगा वो मैं लिख रहा हूँ कि ये होगा फोर्टी एट परसेंट यानी एस आई प्लस जो सी आई और एस आई का डिफरेंस होता है। ट्वेंटी फोर परसेंट इंटरेस्ट पे सी आई और एस आई का जो डिफरेंस होगा वो five point seven six percent होगा। आपको याद होगा कल का डिस्कशन, पिछली क्लास का डिस्कशन, कि ट्वेंटी फोर को स्क्वायर करके हंड्रेड से डिवाइड कर दो तो five seventy six by hundred, five point seven six percent हो गया। अब टोटल एस आई सी आई का जो सम है वहाँ पर आप देखो जरा ध्यान से, तो इसका सम कितना आ रहा है, hundred one point seven six percentage.
अब ध्यान से देखो कैसे लिखूंगा मैं, 4800 तो 101% तो मैं डायरेक्टली लिख सकता हूँ, वो कितना हो गया 48 और फिर 1% 48, फिर 0.76% सर मुझे लिखना है। अब जरा ध्यान से देखना, अगर मुझे 0.76% लिखना है तो मैं कैसे लिखूंगा, एक तो मैं लिखूंगा पहले तो 0.75%, 0.75% लिखने के लिए मुझे 1% पता है 48 है, 1% अगर 48 है तो इसका थ्री बाई फोर निकालूंगा, थ्री बाई फोर कितना आ गया 36 है ना, तो यहाँ 36 जुड़ेगा, ये हो गया आपका 0.75%। फिर मुझे 0.01% भी चाहिए। अब ध्यान से देखना 0.01% क्या होगा, 48 आपका 1% था, 0.01% क्या हो जाएगा 0.48। अब जरा ध्यान से देखो आपका आंसर आ चुका है, ये आपका आ गया 48 और यहाँ से आप सम करोगे 84.48, तो 48 84.48 आपका पहला ऑप्शन दिया हुआ है, वो आपका करेक्ट आंसर। तो देखिए क्वेश्चन ये थोड़ा सा लगा कि कैलकुलेटिव है, लेकिन कैलकुलेटिव है नहीं। अगर आप सही से logic समझते हो तो कैलकुलेटिव इतना है नहीं जितना आपको दिख रहा है। ऑप्शंस बिल्कुल बहुत क्लोज थे, बट कितना मुश्किल पड़ा, जरा ध्यान से देखो। हमने जहां पर ये वैल्यू लिखी 101.76%, उसके बाद क्या कर रहे हैं, 100%, 1%, 0.75%, 0.01% हो गया। इस कैलकुलेशन को मैं तो कैलकुलेशन नहीं समझता हूँ, आपको लगता होगा तो आपको थोड़ा काम करने की ज़रूरत है। तो देखिए हमने टोटल, अ, अभी 40 क्वेश्चन डिस्कस कर लिए, 14 क्वेश्चन कल किए थे, 26 क्वेश्चंस हमने आज किए। अ, ओवरऑल देखिए आपको कहीं ना कहीं एक सीआई का पर्सपेक्टिव मुझे देना था कि अब इसको आप फाउंडेशन बना के आगे बढ़ो, आप फार्मूलों को छोड़ दो, फार्मूलों से कुछ नहीं होता है। अंडरस्टैंडिंग अगर डेवलप करते हो ना तो आप एग्जाम में जो क्वेश्चन आने वाले हैं ना, आप हाइपोथेटिकल क्वेश्चंस की बात मत करो कि ऑप्शंस बहुत क्लोज होंगे तो क्या होगा, यहाँ भी बहुत क्लोज ऑप्शन थे तो क्या मैंने फार्मूला लगा दिया, नहीं लगाया। वो बेसिक स्ट्रक्चर था कि देखिए पहले रेट परसेंट निकाला, रेट परसेंट निकालने के बाद फिर टोटल सी I S I का आराम से निकाल आया। तो जो भी क्वेश्चन है आप उनको पहली बात तो फार्मूला छोड़ दो, क्योंकि कोई भी क्वेश्चन जो कंपाउंड इंटरेस्ट सिंपल इंटरेस्ट का होगा वो percentage स्ट्रक्चर होगा, और अगर वो percentage स्ट्रक्चर है तो आप उसको आसानी से कर सकते हो बिना किसी प्रॉब्लम के। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को, अ, ये, अ, सी I S I का भी डिस्कशन पसंद आया होगा। देखिए crash course की जरूर लिमिटेशन होती है, तो हम अनलिमिटेड डिस्कशंस नहीं कर सकते हैं, लेकिन मेरी पूरी कोशिश ये रहती है कि जितने भी क्वेश्चन डिस्कस हो रहे हैं उसके थ्रू मैं आपको कम से कम इस तरह की लर्निंग दूं कि आपका कंप्लीट थॉट प्रोसेस ओवरहॉल हो जाए, और कहीं ना कहीं जो आगे आप कुछ भी करने वाले हो वो कम से कम सेल्फ इंडिपेंडेंटली आप करने की कोशिश करो, आप सोचने की कोशिश करो। और जितना आप बेहतर सोचोगे, केवल सोल्यूशन देखने से कुछ नहीं होता कि आपने किताब उठाई उसके 100 सवालों के सोल्यूशन देख के समझ लिया तो आप इंप्रूव कर जाओगे, नहीं। जब तक ये सोच डेवलप नहीं करोगे आप तब तक नहीं होगा। और मैंने इतनी पूरी कोशिश करी है कि आपको मैं इस तरह से सिचुएशंस दिखा पाऊँ, चीज़ें एक्सप्लेन करूँ कि आप उस नई सोच पे काम करें। देखिए कोई सवाल कठिन नहीं होता, आसान नहीं होता। जब आपके छोटे-छोटे क्वेश्चंस में रिएक्शंस बेहतर हो जाते हैं ना, तो जो बड़े क्वेश्चंस होते हैं उसमें भी आपके रिएक्शन ऑटोमेटिक बेहतर होते हैं। इसी क्वेश्चन का एग्जाम्पल बोल रहा हूँ। इस क्वेश्चन के पहला पार्ट क्या है, रेट परसेंट कैलकुलेट करना। वो तो एक छोटा सा क्वेश्चन है ना भाई, SI दे दिया गया दो साल का, सीआई दे दिया दो साल का, रेट परसेंट निकालो, उसके बाद अगला पार्ट आया। तो कोई भी क्वेश्चन जो बड़ा क्वेश्चन होता है उसके दो पार्ट होते हैं, उन दोनों पार्ट को जब आप कंबाइन कर देते हो, दो बड़े क्वेश्चन के दो पार्ट होते हैं सिंपल सिंपल, उनको कंबाइन किया तो वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स लगता है, बट होता नहीं। आप जितना बेहतर रिएक्शन रखोगे उतना फायदा मिलेगा, ठीक है। देखिए इस वीडियो lesson series को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करते रहिए ताकि मैक्सिमम लोगों तक इसकी रीच होनी चाहिए, सबको इस कोर्स का फ़ायदा मिले, ये हमारा सबसे बड़ा मोटिवेशन है।